हेलो बच्चों, मेरा नाम Pawan Kumar Gupta, team physics CLC Sikar. तो DCM Test Series में हम कंटिन्यू करने वाले हैं हमारा 37 नंबर का टेस्ट, जिसमें हम बात करने वाले हैं ray optics, instrument and wave optics के बारे में। तो यहाँ पे जो मेजर आपका कंटेंट होगा वो RAY OPTICS और WAVE OPTICS का होगा। इंस्ट्रूमेंट पार्ट से JEE एडवांस में क्वेश्चंस नहीं होते हैं, है ना। तो हम शुरुआत करते हैं हमारे, अ, फर्स्ट क्वेश्चन की। फर्स्ट क्वेश्चन में आपको बोला हुआ है converging beam after reflection through the curved surface in the given figure is formed at. अब देखो यहाँ पे जो कन्वर्जिंग फॉर्मेट, अ, जो बीम आपको दी गई है, इसमें आपको इमेज कहाँ बनेगी ये बताना है। तो सिंपल सा देखो, आपको यहाँ पे एक मीडियम दिया हुआ है, इसका इंडेक्स कितना है, the index is three by two, okay. फिर ये इंडेक्स थ्री बाई टू है, ये इंडेक्स वन है। यहाँ पे जो रेज है, देखो इंसिडेंट रे जहाँ मिलती है उसी को हम बोलते हैं intersection point of incident ray, उसी को हम क्या बोलते हैं, ऑब्जेक्ट। तो ऑब्जेक्ट जो है वो पी पॉइंट पे है, है ना। और गोली, अ, स्फेरिकल सरफेस से जब रिफ्रैक्शन होता है तो उसके लिए हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है, mu R upon V minus of mu I upon U, mu R minus of mu I upon R. R का मतलब होता है रिफ्रैक्टेड रे वाले मीडियम का इंडेक्स और आई मतलब इंसिडेंट रे वाले मीडियम का इंडेक्स। यहाँ ध्यान से समझना, रिफ्रैक्शन के बाद रे किधर जाएगी, रिफ्रैक्शन के बाद रे जाएगी सेकंड मीडियम में, है ना। तो रिफ्रैक्टेड रे का मीडियम क्या हो जाएगा, वन बाई we. Incident ray के मीडियम का इंडेक्स क्या है, थ्री बाई टू। You कितना है, यू है प्लस थर्टी क्योंकि वर्चुअल ऑब्जेक्ट है। One minus three by two R. R की वैल्यू देखो, इसका सरफेस का सेंटर इस तरफ आएगा ना, तो इंसिडेंट रे की डायरेक्शन में ही है, इसका मतलब ये आ जाएगा plus twenty. On solving this you will get one upon V minus one upon twenty minus one upon forty. तो one upon V is one upon twenty minus of one upon forty, two upon forty minus one upon forty means one by forty. So V is forty. तो V is forty. यहाँ पे इन्होंने पूछा है कि, अ, स्फेरिकल सरफेस से डिस्टेंस क्या होगी, तो ये डिस्टेंस हो जाएगी फोर्टी। हमारा यहाँ फर्स्ट ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। ओके बच्चों, आते हैं हम हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको यहाँ पर एक कन्वर्जिंग लेंस गिवन है, है ना। इस लेंस का जो अपर्चर डायमीटर है that is five M M. तो जो इसकी प्रिंसिपल एक्सिस होगी वो इस के जस्ट बीचों बीच होगी, है ना। तो ये जो आपने जो पोर्शन यहाँ से कट किया है, ये पोर्शन लेंस का प्रिंसिपल एक्सिस से कितना ऊपर है, ये है, देखो ये हो जाएगा 2.5 mm, उसमें से 2 mm ये है, तो ये कितना बचेगा, ये बचेगा 0.5 mm। तो 0.5 mm जो है इस हिस्से की प्रिंसिपल एक्सिस नीचे है, है ना। अब आपने क्या करा बेटा, यहाँ पर आपने जो देखो ये एक्स वाई लाइन है ना, ये एक्स वाई लाइन तो वो लाइन है जहां से आपने कट किया था, है ना। प्रिंसिपल एक्सिस तो इस एक्स वाई लाइन के नीचे है ना। तो अब मैं इसके लिए प्रिंसिपल एक्सिस देखो बनाता हूं। तो प्रिंसिपल एक्सिस कौन सी बनेगी इसके, इसमें ये वाली बनेगी प्रिंसिपल एक्सिस, ये है प्रिंसिपल एक्सिस। अब आपने जो ऑब्जेक्ट यहाँ बनाया है वो ऑब्जेक्ट कौन से पॉइंट पे है, तो P पॉइंट पे एक ऑब्जेक्ट है, डिस्टेंस गिवन है 30, इसके लिए आपको 20 सेंटीमीटर फोकल लेंथ गिवन है, ओके। तो u अगर थर्टी हो माइनस थर्टी, f अगर 20 हो, तो यहाँ से v कितना आ जाएगा, one upon v minus of minus u one upon f. On solving this you will get v equals to sixty. तो 60 पे तो क्या बनेगी, इसकी इमेज बनेगी, लेकिन ये ऑब्जेक्ट जो है वो प्रिंसिपल एक्सिस से तो ऊपर हो गया ना। देखो ये डिस्टेंस कितनी है, ये इसकी हाइट कहलाएगी, और हाइट हो जाएगी यहाँ पे, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट कितना होगा बेटा, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट हो जाएगा हाफ एम एम, क्योंकि ये आधा एम एम नीचे है ना इससे एक्सिस, तो एक्सिस से ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस, परपेंडिकुलर डिस्टेंस, उसी को अपन हाइट बोलते हैं। हाइट हो जाएगा हाफ एम एम। अब यहाँ जो मैग्निफिकेशन है, ट्रांसवर्स मैग्निफिकेशन, वो क्या होता है, height of image by height of object, तो ये हो जाएगा v by u। Okay, v कितना है 60, u कितना है माइनस थर्टी, तो ये कितना हो जाएगा माइनस टू। माइनस टू का मतलब क्या है, इन्वर्टेड इमेज। तो इसका मतलब यहाँ से जो इमेज बनेगी वो 60 पे बनेगी और यहाँ से हाइट ऑफ इमेज बन जाएगी ट्वाइस। तो इसका मतलब हाइट ऑफ इमेज कितना है बेटा, two times of height of object, this is two into half M M, तो ये हो जाएगा वन एम एम। तो इस लाइन से वन एम एम नीचे क्या बन जाएगा हमारे पास, वन एम एम नीचे यहाँ पे बनेगी एक इमेज। लेकिन हमसे जो इमेज की डिस्टेंस है वो प्रिंसिपल एक्सिस के पूछने के बजाय एक्स वाई लाइन से पूछिए, तो एक्स वाई लाइन से यही डिस्टेंस कितनी मेजर हो जाएगी बेटा, है ना। तो एक्स वाई लाइन से जो एच डैश मेजर होगा वो हो जाएगा H image plus point five, तो ये हो जाएगा वन प्लस पॉइंट फाइव मतलब कि वन पॉइंट फाइव mm। तो ये 1.5 बिलो द एक्स वाई, तो ये अपना ऑप्शन यहाँ पे बन जाएगा फोर्थ ऑप्शन। ओके बच्चों, तो ये अपना सेकेंड क्वेश्चन कंप्लीट होता है। बच्चों यहाँ पे अगला थर्ड क्वेश्चन है। थर्ड क्वेश्चन में आपको final image formed after two refraction through the lens and one reflection from the concave mirror. ये यहाँ पे एक सिंपल कॉन्केव मिरर आपको गिवन है और आपको इसके लिए बताना है कि कितना इसमें पोजीशन क्या होगी, आपको डी डिस्टेंस बताना है अगर फाइनल इमेज जो है वो ओ पॉइंट पे बन जाए। तो देखो हमें यहाँ पे सबसे पहले देखना है कि लेंस जो है वो अपनी इमेज कितना दूर बनाएगा। पहले लेंस के लिए फोकल लेंथ कैलकुलेट कर लेते हैं। ये हो जाएगा mu lens by mu surrounding minus one, one upon R one minus one upon R two. Mu lens कितना है यहाँ पर, म्यू लेंस है one point five, mu surrounding by one minus one, one upon R one, one upon R one कितना हो जाएगा one upon ten minus of twenty, तो ये हो जाएगा वन बाई टू और ये हो जाएगा two by twenty, three by twenty. तो यहाँ पे दोनों ही, सॉरी दोनों पॉजिटिव आ जाएंगे ना, तो ये हो जाएगा two by ten, one by ten, this will be one by two by twenty minus one by twenty, one by twenty. तो फोकल लेंथ कितना हो जाएगा बेटा, focal length will be of lens will be forty. तो फोकल लेंथ तो आ गया फोर्टी। अब एटी सेंटीमीटर जो है वो डिस्टेंस, इसका मतलब ये ऑब्जेक्ट कहाँ हुआ, टू एफ पे हुआ, तो यहाँ पर यू कितना है माइनस ऑफ एटी, है ना। तो इन दोनों डेटा से आप जब कैलकुलेट करोगे तो v कितना आएगा, v आएगा प्लस एटी। सिंपल सी बात है, फोकल लेंथ के डबल पे ऑब्जेक्ट रखा है ना, तो टू एफ पे ऑब्जेक्ट है तो टू एफ पे इमेज बनेगी, है ना। अब v तो ये हो गया। अब हमें देखो ये बताना है कि फाइनली इमेज जो है वो ऑब्जेक्ट से ही कॉन्साइड करनी चाहिए। इसके लिए कंडीशन क्या है कि जो मिरर है वहां से रे रिफ्लेक्ट होकर के रिफ्लेक्ट होनी चाहिए और अपना पाथ जो है वो रिट्रेस करना चाहिए। तो मिरर से जब रे रिट्रेस करेगी अपने पाथ को, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा बेटा, आ, जो फाइनल डी डिस्टेंस है वो होना चाहिए। देखो यहाँ पे अगर मान लेते हैं ये लेंस से इमेज बन के यहाँ पहली इमेज बनती है, उसके बाद इसको रिट्रेस होके वापस जाना होगा, तो जब ये वापस रिट्रेस होगी ना तो ये वापस यहाँ से निकलने के बाद वापस इस ऑब्जेक्ट पे ही फाइनल इमेज बनाएगी, तो डी हो जाएगा v plus are V कितना है 80, आर कितना है, आर इज कॉनकेव मिरर के लिए आपको क्या गिवन है यहाँ पे, कॉनकेव मिरर के लिए आपको रेडियस ऑफ कॉनकेव मिरर यहाँ गिवन होनी चाहिए, रेडियस गिवन है 30 सेंटीमीटर, तो 30 सेंटीमीटर यहाँ पे रेडियस है, तो दिस विल बी 110 है ना, यहाँ पे रेडियस 30 सेंटीमीटर मेंशन्ड है। ओके बच्चों, तो 110 सेंटीमीटर ये आपका थर्ड ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। कोई कंफ्यूजन यहाँ तक बच्चों? अगला फोर्थ क्वेश्चन आता है। फोर्थ क्वेश्चन में आपको बोला है point object O is placed in front of concave mirror of focal length 20 centimetre on the principal axis of concave mirror at distance 5 centimetre. तो देखो यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट को प्लेस किया हुआ है, ठीक है, इस मिरर के लिए आपको डिस्टेंस कितनी गिवन है, फोकल लेंथ आपको गिवन है इसमें 20, पर ये कॉनकेव है इसलिए फोकल लेंथ को माइनस ट्वेंटी यूज करना है ना। तो सबसे पहले तो मिरर के लिए हम बात कर लेते हैं। तो मिरर के लिए क्या हो जाएगा हमारे पास, one upon V plus one upon minus five is one upon F. F की वैल्यू कितनी है यहाँ पर, एफ की वैल्यू है 20 माइनस में। तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो four upon twenty minus one upon twenty, this is three by twenty, तो वी कितना हो जाएगा ट्वेंटी बाई थ्री। अब ये v तो है twenty by three, twenty by three positive आने का मतलब क्या है, पॉजिटिव का मतलब रिफ्लेक्शन में जब पॉजिटिव आता है इसका मतलब होता है वर्चुअल इमेज, ठीक है। तो इसका मतलब यहाँ पे इसकी जो इमेज बनेगी वो ट्वेंटी बाई थ्री पे यहाँ कहीं बन जाएगी, तो ये तो बनेगी I one. इस I one की स्लैब से डिस्टेंस d कितना हो जाएगा, तो डिस्टेंस ऑफ I one जो होगा स्लैब से वो हो जाएगा ट्वेंटी बाई थ्री और फाइव और फाइव टेन, तो ये कितना हो जाएगा फिफ्टी बाई थ्री, ठीक है। अब इसके बाद हमें पता है स्लैब कितना शिफ्ट देगी। देखो वर्चुअल इमेज बनने का मतलब क्या है कि ये जो रे मिरर से निकली होगी वो डाइवर्जिंग निकली होगी, इसका मतलब ये रे कुछ ऐसे गई होगी, है ना। अब देखो रे जब ऐसे जा रही है तो ये मिरर क्या करेगा, इसको थोड़ा सा रेयरर से डेंसर में जाती है तो नॉर्मल की तरफ मोड़ता है ना, फिर वापस उसको वैसे झुका देगा। इसका मतलब ये जो शिफ्ट आएगा, ये इमेज जो है वो यहाँ बनेगी, तो फाइनल आई टू इमेज यहाँ बनेगी इसका मतलब, है ना। तो मिरर इस तरह से इस रे को शिफ्ट करेगा तो आई टू इमेज, अब ये जो शिफ्ट हमें निकालना है, शिफ्ट कैसे निकालते हैं हम स्लैब का, शिफ्ट हो जाएगा इस केस में T one minus one upon mu, T कितना हो जाएगा इस केस में thirty, one minus one upon तो one minus two by three, तो one by three, one by three का मतलब ये क्या हो जाएगा यहाँ पर टेन सेंटीमीटर। अब टेन सेंटीमीटर का शिफ्ट आ रहा है, है ना, फिफ्टी बाई थ्री में से टेन सेंटीमीटर का शिफ्ट और कम कर दो तो जो डी डैश बचेगा वो कितना बचेगा, डी में से आप शिफ्ट को माइनस कर दो तो फिफ्टी बाई थ्री में से आप टेन को माइनस करोगे तो वापस आपका आंसर कितना बचेगा, twenty by three. Twenty by three मतलब स्लैब से ट्वेंटी बाई थ्री पे आपका डिस्टेंस बन, इमेज बनेगी, और ट्वेंटी बाई थ्री कितना होता है सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन। अब सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन सेंटीमीटर पे फाइनल इमेज बनेगी स्लैब से निकलने के बाद। तो सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन वाली जो पोजीशन है स्लैब से वो तो मिरर और स्लैब के बीच में है ना, तो इस केस में virtual between mirror and slab third option यहाँ करेक्ट हो जाएगा। ओके बच्चों, तो ये यहाँ पे इस क्वेश्चन का थर्ड ऑप्शन करेक्ट होता है, नोट करें बेटा। इसके बाद फिफ्थ क्वेश्चन पे आते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन में आपको यहाँ पे एक सरफेस गिवन और इसमें आपको ये बताना है कि इस कॉम्बिनेशन की फोकल लेंथ क्या होगी। ओके, तो यहाँ पे देखिए बच्चों, ये दोनों सरफेस की रेडियस आपको सेम गिवन है और ये आ, तो एक तरह से तीन लेंस का कॉम्बिनेशन हो जाता है। तो इस सिस्टम को हम यहाँ पे एक बार बनाने की कोशिश करते हैं। पहला जो है वो तो एक इस तरह का लेंस हो गया, ओके, स्लैब है ना, तो स्लैब में यहाँ पर देखो पहला जो है वो तो इस तरह का एक लेंस है, फिर यहाँ पे दो पैरेलल सरफेस और एक स्लैब गिवन है। ओके, अब इस केस में जब हम बात करेंगे तो इस केस में यहाँ पर ये जो इंडेक्स है वो गिवन है म्यू वन, म्यू टू और ये गिवन है म्यू थ्री। तो इन तीनों लेंसेज के लिए सबसे पहले फोकल लेंथ निकाल के उसको कंबाइन कर दें हम। तो वन अपॉन एफ वन, ये एफ वन मान लेते हैं इसके लिए, इसके लिए एफ टू और इसके लिए एफ थ्री। तो वन अपॉन एफ वन कितना हो जाएगा, mu one minus one, one upon infinite minus of minus R. अच्छा, मैं रेज इंसिडेंट रे को हमेशा लेफ्ट से मान रहा हूँ, ठीक है, तो उस हिसाब से मैंने साइन कन्वेंशन यूज किया। मैं कितना हो जाएगा बेटा, mu one minus one by R, one upon F two, F two हो जाएगा mu two minus one, one upon minus R minus of infinite. तो ये कितना हो जाएगा यहाँ पर, ये हो जाएगा mu two minus one, minus R, ठीक है, तो ये नेगेटिव फोकल लेंथ हो जाएगी। फिर उसके बाद यहाँ पर एफ थ्री, एफ थ्री क्या हो जाएगा, mu three minus one and देखो ये दोनों सरफेस की रेडियस सेम है ना, तो ये एक तरह से पैरेलल शील्ड की, पैरेलल ग्लास स्लैब की तरह काम करेगा जिसके फेस आपस में पैरेलल हैं, बस ये कर्व्ड है। जैसे गॉगल्स होते हैं ना, गॉगल्स के फेस आपस में पैरेलल होते हैं लेकिन वो कर्व्ड पैरेलल सरफेस होती है ना, तो इस तरह से ये हो जाएगा minus of one upon R minus of minus one upon R, क्योंकि दोनों सरफेस की रेडियस ऑफ कर्वेचर सेम है ना, तो ये अपना आंसर यहाँ बन जाएगा म्यू थ्री माइनस वन, ये इंटू क्या हो जाएगा यहाँ जीरो, तो one upon R plus one upon R zero हो जाएगा, ये तो फाइनली जीरो आ जाएगा। जब आप नेट फोकल लेंथ निकालोगे बेटा तो एफ नेट क्या हो जाएगा, one upon F one, one upon F two, one upon F three. One upon F one क्या हो जाएगा यहाँ पे, mu minus one upon R plus of minus of mu two minus one upon R plus zero, so mu one minus one minus of mu two minus one upon R, so this will be mu one minus mu two upon R. So finally F will be R upon mu one minus mu two. तो इस तरह से अगर हम देखें यहाँ ऑप्शन, तो अपना ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा बेटा, option will be third. Okay, तो थर्ड ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट पे आते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको गिवन है, ray of light enters into the thick slab from air is shown in figure. The refractive index of slab varies with the depth as this. When x is in meter, slab is sufficiently large thick, then find the maximum depth reached by ray incident the slab. देखो जैसे जैसे x यहाँ थिकनेस जो है वो बढ़ेगी, थिकनेस बढ़ने से क्या होगा बेटा, थिकनेस बढ़ने से x बढ़ेगा तो म्यू की वैल्यू कम हो जाएगी। म्यू की वैल्यू कम होने से इसका मतलब ये यहाँ पे डेंसर मीडियम है और रे जो है वो बाद में रेयरर मीडियम की तरफ जाएगी। डेंसर मीडियम से जब कोई रे रेयरर मीडियम की तरफ जाए तो उसके इसमें टी I R होने के भी चांस होते हैं ना। तो यहाँ पे मैं मान लेता हूँ कि किसी पर्टिकुलर डेप्थ के बाद इस रे में ऐसे टी I R हो गया होगा। तो यहाँ पे सपोज करो कि ये मैक्सिमम डेप्थ है, तो इस केस में अब हमें पता देखो काफ़ी सारी स्लैब्स ऐसे पैरेलल अरेंज कर दी जाए, बिल्कुल वैसे ही केस हुआ ना ये तो। तो अगर काफ़ी सारी स्लैब्स को मैं पैरेलल अरेंज कर देता हूँ तो उस केस में क्या होगा, पहले देखो ये एंगल सिक्सटी है, फिर थोड़ा सा और, बढ़ेगा, फिर और बढ़ेगा, फिर हो सकता है यहाँ से टी आई आर हो जाए। तो इस पॉइंट पे जहाँ से टी आई आर हुआ वहाँ रिफ्रैक्शन एंगल कितना हो जाएगा, 90, और ये एक्स डेप्थ हो जाएगी, है ना। यहाँ से इंसिडेंस एंगल कितना था, 60। तो इस केस में मैं इन दोनों पे सक्सेसिव रिफ्रैक्शन, अ, जब हम करेंगे पैरेलल स्लैब से, तो इनिशियल स्लैब और लास्ट वाली स्लैब के जो डेटा है उनको हम रिलेट कर सकते हैं। तो क्या हो जाएगा, mu naught sine 60 is mu sine 90। Mu naught कितना है आपके पास, यहाँ पे जो स्लैब है वो उसमें एयर से लाइट एंटर करती है ना, फ्रॉम एयर, तो ये म्यू नॉट तो 1 हो जाएगा। Sine 60 root three by two, mu की value root three minus one by root three x and sine ninety one. तो इसको सॉल्व करेंगे आप तो ये यहाँ से बेटा क्या आ जाएगा, one by root three x is root three minus root three by two. तो x will be what, three minus three by two, that is one point five metre. तो 1.5 metre that will be the maximum thickness of slab. Okay, maximum depth of the light in the slab. तो यहाँ पे एक और क्वेश्चन कंप्लीट होता है, नोट करें बच्चों। नेक्स्ट यहाँ पे आपको एक, अ, लेंस गिवन है और इसमें जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है लेंस का वो ये है। अभी बोल रहे हैं कि लेंस डाइवर्जिंग हो, इसके लिए क्या रिलेशन यहाँ बनना चाहिए। तो एक बार हम लेंस को देख लेते हैं, है ना। रेज मान लो इस पे, इस तरह थोड़ा लेंस को हम बड़ा कर देते हैं। ओके, ये जो रेडियस है वो टू आर है और ये रेडियस are है। ओके, तो इस पे जब, अ, लाइट फर्स्ट रिफ्रैक्शन जब होगा, है ना, मैं इधर से लाइट इस पे इंसिडेंट करवा देता हूँ। तो फर्स्ट रिफ्रैक्शन के लिए हम यहाँ पे बात कर लेते हैं। फर्स्ट रिफ्रैक्शन के लिए कैसे करेंगे इसको देखो। अब फर्स्ट रिफ्रैक्शन के लिए देखें यहाँ पर व-, अ, mu R upon V minus of mu I upon U. अब इस केस में म्यू आर, अ, कौन सा वाला मीडियम है, देखो रे इंसिडेंट हुई म्यू वन से और कहाँ पे जा रही है, म्यू टू में जा रही है ना, तो ये वाला इंडेक्स है म्यू टू, ये वाला है म्यू वन और ये वाला है म्यू थ्री। तो म्यू वन से म्यू टू में जा रही है, इसका मतलब इसको लिखेंगे mu two by V minus of mu one by U की वैल्यू इनफाइनाइट, क्योंकि इनफाइनाइट से हमने डाली रे, mu two minus of mu one divide by R. R कितना हो जाएगा इस केस में, this is minus of two R. तो इससे म्यू टू बाई we कितना हो जाएगा मेरे पास, Mu two minus mu one divide by two R, that is mu two by V. First refraction solve किया। फिर हम सेकेंड रिफ्रैक्शन सॉल्व करेंगे तो सेकेंड रिफ्रैक्शन कहाँ से कहाँ हुआ है, म्यू टू से म्यू थ्री में, है ना। तो म्यू टू से म्यू थ्री में यानी कि mu three by V two, इसको अपन we one लिख देते हैं ना, minus of mu two by V one equals to equals to mu three minus mu two divide by R minus में। फिर यहाँ पे हम वैल्यू रिप्लेस करेंगे mu two by V one की, that will be mu two minus mu one divide by two R, और आगे एक माइनस साइन भी है, mu three minus mu two upon R, ये माइनस साइन भी है। फिर इसको इधर लेके आएंगे तो mu three by V two, ये कितना हो जाएगा मेरे पास, mu three minus mu two divide by R, एक माइनस इधर निकाला, फिर ये भी इधर आएगा तो माइनस बन जाएगा mu two minus mu one upon two R. अब देखो ये ओवरऑल वैल्यू जो है हमें पता है कि ये बोल रहा है कि डाइवर्जिंग लेंस होना चाहिए। डाइवर्जिंग लेंस होने का मतलब क्या है कि जो V2 है फाइनल इमेज जो बने वो इधर पीछे बननी चाहिए ना, तभी तो डाइवर्जिंग होगा। मतलब V2 की वैल्यू नेगेटिव आनी चाहिए। अब V2 की वैल्यू नेगेटिव कब आएगी एक बार ये देखते हैं। पहले तो इसमें से माइनस कॉमन ले लेते हैं, है ना। तो इसमें से हम जब माइनस कॉमन लेंगे तो यहाँ क्या बच जाएगा मेरे पास, mu three minus of mu two, minus तो कॉमन ले लिया तो ये हो जाएगा mu two minus mu one half ये। और इसमें से हम ऐसा करते हैं वन बाई are को भी बाहर निकाल लेते हैं, माइनस वन बाई are को मैंने बाहर निकाल लिया, ठीक है। तो यहाँ ये माइनस तो बाहर आ गया, प्लस हो जाएगा और इधर टू बच जाएगा। अब ओवरऑल डाइवर्जिंग होने के लिए we to को क्या होना पड़ेगा, नेगेटिव। डाइवर्जिंग होने के लिए V2 को नेगेटिव होना पड़ेगा। अब जब V2 को नेगेटिव होना पड़ेगा तो उस केस में क्या हो जाएगा, ये पूरी वैल्यू देखो माइनस साइन तो पहले से है ना, तो ये पूरी वैल्यू पॉजिटिव होनी चाहिए। इसका मतलब mu three minus of mu one plus mu two minus mu one by two, ये ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए। इसका मतलब two mu three minus two mu one mu two minus mu one greater than zero. तो इसका मतलब यहां से देखो ये क्या जाएगा, two mu three Minus of three mu one plus mu two greater than zero. अब हमारे ऑप्शंस को हम अरेंज करें तो यहाँ हम इसको कैसे अरेंज करेंगे बेटा, two mu three mu one, okay minus two mu one और ये माइनस ऑफ म्यू वन, ठीक है। तो यहाँ पे ये माइनस और माइनस की वजह से ये आ जाएगा अपने पास three mu one mu two, तो इसका मतलब two mu three greater than three mu one minus mu two, okay. तो यहाँ कोई ऐसा रिलेशन हमें गिवन है क्या? नहीं, ऐसा तो कोई रिलेशन गिवन नहीं है। इसका मतलब हमारा जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा fourth option, none of these, okay. तो ये अपना क्वेश्चन यहाँ पे बनता है। नोट करें बच्चों एक बार इस यहाँ तक। तो बच्चों डाइवर्जिंग होने के लिए v को नेगेटिव होना पड़ेगा। अब देखो माइनस साइन तो पहले से लगा हुआ है ना, तो ये देखो म्यू थ्री रिफ्रैक्टिव इंडेक्स तो कभी नेगेटिव हो नहीं सकता, तो म्यू थ्री तो पॉजिटिव है, एक माइनस साइन पहले से यहाँ आ रहा है, तो ओवरऑल we to भी माइनस कब आएगा, जब ये पूरी वैल्यू प्लस में आ जाए, क्योंकि माइनस पहले से लगा हुआ है ना। इसका मतलब mu three minus of mu two plus mu two minus mu one by two, ये होना चाहिए पॉजिटिव यानी कि ग्रेटर देन जीरो। इसका मतलब twice of mu three twice of mu two plus mu two minus mu one greater than zero. तो that means twice of mu three greater than mu two plus mu one. तो twice of mu three greater than mu two plus mu one, लेकिन यहाँ पे हमें एक रिलेशन गिवन है ऐसा, लेकिन उसमें लेस देन साइन दिया हुआ है, तो ये तो गलत हो गया फिर, है ना। तो अपना ऑप्शन फिर नन ऑफ दिस, बाकी सारे ऑप्शन तो फिर मैच नहीं करेंगे ना। तो twice of mu three greater than mu two plus mu one, ये अपना यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। ओके बच्चों, तो इसके बाद आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पे अगेन आपको एक क्वेश्चन गिवन है जिसमें एसएचएम का कंसेप्ट मिरर के साथ दिया हुआ है। अब इस केस में देखो एक ऑब्जेक्ट जो है वो एसएचएम कर रहा है, ठीक है, और इस स्प्रिंग कांस्टेंट जो है insect is of negligible mass is sitting on the block of mass m tied to spring of force constant K, block perform SHM with amplitude A in front of a plane mirror, ठीक है। अब यहाँ प्लेन मिरर वर्टिकल से 45 एंगल पे गिवन है, तो ये बोल रहे हैं कि the maximum speed of insect relative to image. तो देखो यहाँ पे सबसे पहले तो आपको मैग्नीट्यूड गिवन है, एम्पलीट्यूड गिवन है, तो हमें पता है वी मैक्स क्या होता है एसएचएम के दौरान, A into omega. A omega क्या होता है, ओमेगा होता है टू पाई बाई टी, या डायरेक्ट ले लेते हैं ओमेगा के और एम के टर्म्स में, ओमेगा हो जाएगा root of K by M, ठीक है। अब वी मैक्सिमम ऐसे है, हमें पता है कि एंगल अगर 45 है तो यहाँ पे जब वी मैक्सिमम इस तरह से बनेगा तो यहाँ पर जो इसकी मान लो सपोज कि ऑब्जेक्ट ऊपर जा रहा है तो इसकी जो इमेज होगी ना वो इसी तरह से ऐसे जाएगी, तो क्योंकि हमें ये एंगल 45 सेटिस्फाई करवाना पड़ेगा और ये एंगल भी 45 सेटिस्फाई करवाना पड़ेगा, और प्लेन मिरर कोई मैग्निफिकेशन तो करता नहीं है, तो जितनी ऑब्जेक्ट की इमेज होगी स्पीड होगी उतनी ही इमेज की भी स्पीड होगी। तो अगर ये स्पीड v है तो ये भी v है। अब इस केस में रिलेटिव स्पीड निकालना है तो रिलेटिव स्पीड क्या हो जाएगा, दो परपेंडिकुलर वेक्टर का रिलेटिव कितना आ जाएगा, रूट टू we, और यहाँ v कितना है, root two A root of K by M, that's it. तो यहाँ पर मेरा आंसर हो जाएगा थर्ड ऑप्शन। ओके बच्चों, तो ये थर्ड ऑप्शन यहाँ पे बन जाएगा। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है person is looking at the flat surface transparent hemisphere of refractive index root two. देखो root two refractive index given है आपको, है ना, तो रूट टू रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का मतलब यहाँ पर सी की वैल्यू क्या हो जाएगी, सी हो जाएगा साइन सी होता है वन बाई म्यू, तो रूट टू दिया हुआ है ना, तो वन बाई रूट टू, इसका मतलब सी की वैल्यू कितना है 45। अब ये बोल रहे हैं कि ऑब्जर्वर यहाँ से देख रहा है और इधर से तो आपने सरफेस को पूरा का पूरा कवर कर दिया है ना, तो इधर से तो कोई लाइट बाहर जा नहीं सकती। अब जो भी लाइट निकलेगी देखो बाकी ऑब्जेक्ट से तो निकलेगी ना वो, तो लेट से यहाँ पर जो आई से लाइट निकलेगी वो तो एज it is निकल जाएगी, तो आई वाली रे तो आंखों तक आ सकती है, है ना, वाई वाली रे, आई वाली रे भी आंखों तक आ सकती है, कोई दिक्कत नहीं है, बी वाली रे भी आंखों तक आ सकती है, है ना। अब देखो ये जो सारे से, अ, पॉइंट्स है ना, ये इक्वल एंगुलर सेपरेशन पे हैं, तो ये टोटल सेपरेशन 90 करना है, बीच में कितने हिस्से हैं, 1 2 3 4 5 6, मतलब कि 6 हिस्सों में 90 डिग्री को डिवाइड करना है, तो ये एंगल हो जाएगा 15, 30 और 45। अब 45 जो है ना उससे आने वाली रे वो भी जस्ट ऐसे निकल जाएगी। इसका मतलब ओ आर ये दो पॉइंट ऐसे हैं जहां से कभी कोई रे नहीं आएगी, तो ओ और आर को तो कभी वो देख ही नहीं पाएगा। किस किस को देख पाएगा, जी बी आई वाई, तो जी बी आई वाई उसमें से ही अपना सेकेंड ऑप्शन में आ रहे हैं, है ना। सारे पॉइंट्स को तो देख नहीं पाएगा, ओ और आर को तो बिल्कुल भी नहीं देख पाएगा, है ना। मतलब सारे पॉइंट में से कुछ पॉइंट को देखेगा, कुछ को नहीं देखेगा। तो ये वाई से लेकर के जी तक ये इसको विजिबल होगा। ओके बच्चों, तो ये सिंपल टी I R का कंसेप्ट था इसमें। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं।
The reflecting surface represented by equation this. अब यहाँ पे कैसा मिरर है ये जो एक पैराबोलिक शेप में आपको गिवन है, तो इसमें आपको बताना है कि अगर रे रिफ्लेक्शन के बाद वर्टिकल हो जाए तो उस केस में उस पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या होगा। देखो इस तरह का एक पैराबोलिक मिरर आपको गिवन है, ये इस तरह का। अब इसमें एक रे हम यहाँ पे इंसिडेंट करवाते हैं और वो रे इस तरह से इंसिडेंट करने के बाद फाइनली इसे वर्टिकल हो जाती है। अब ये रे अगर वर्टिकल होगी, है ना, तो इस रे के केस में जो यहाँ पर आ, जो नॉर्मल बनेगा वो ऐसे होना चाहिए। तो इसका मतलब अगर ये एंगल 45 है तो ये वाला एंगल भी 45 होना चाहिए। अब नॉर्मल वर्टिकल से 45 डिग्री एंगल पे है, it means हम ये बोल सकते हैं कि जो यहाँ पे टेंजेंट बनेगी इस पॉइंट पे, वो टेंजेंट भी हॉरिजॉन्टल से कितने एंगल पे होनी चाहिए, 45। भाई अगर नॉर्मल वर्टिकल से 45 बना रहा है तो टेंजेंट हॉरिजॉन्टल से 45 बनाएगी। इसका मतलब इस पॉइंट पे जो स्लोप आएगा, स्लोप, वो स्लोप कितना हो जाना चाहिए बेटा, स्लोप हो जाना चाहिए उस केस में dy by D x, ये होना चाहिए tan 45, है ना। तो dy by D x कैसे निकालेंगे, अब हमारे पास इक्वेशन गिवन है, तो y कितना हो जाएगा रूट टू एक्स। तो dy by D x में सबसे पहले तो रूट टू को बाहर निकालो, फिर आएगा इसको रूट टू और रूट एक्स लिख सकते हैं ना, रूट एक्स का क्या हो जाएगा one upon two root x, ठीक है। तो इससे मेरे पास आंसर बन जाएगा one upon root two x, ये d y by d x. Tan forty five की वैल्यू होती है वन, तो ये हो जाएगा one upon two x plus one, तो x कितना हो जाएगा वन बाई टू। x की वैल्यू वन बाई टू हो चुकी है ना। अब जैसी x की वैल्यू यहाँ वन बाई टू हुई है, अब इसके बाद देखना x आपको मिल चुका है, ठीक है। तो y की वैल्यू हम कैलकुलेट कर सकते हैं ना, y की वैल्यू कैसे कैलकुलेट करेंगे, रूट ऑफ टू एक्स की value one by two, that will be root one, root one means plus minus one. मतलब आप ऑब्जेक्ट को यहाँ रे को ऊपर की तरफ भी इंसिडेंट करवा सकते हो, नीचे की तरफ भी इंसिडेंट करवा सकते हो, तो उस केस में दो रे इस तरह की बन जाएगी, है ना। तो फाइनली मेरे पास इसमें देखें तो दो तरह की रे ऐसी आ जाएगी, एक इधर ऊपर और एक इधर इसे। तो ये फाइनली मेरे पास कोऑर्डिनेट क्या आएगा, x की वैल्यू हाफ और y की value plus minus one, that is fourth option. Okay बच्चों, तो यहाँ पे अपना ये एक पार्ट और कंप्लीट होता है, नोट करें इसको।
तो बच्चों यहाँ पर आपको अगला पैराग्राफ जो गिवन है वो एनामॉर्फिक डी मैग्नीफायर के लिए गिवन है। इस डिवाइस में जहाँ पर एक रे हॉरिजॉन्टल होती है वो इस तरह से इंसिडेंट होने के बाद वापस पैरेलल निकल जाती है। इस तरह के अरेंजमेंट को हम बोल रहे हैं एनआर एनामॉर्फिक डी मैग्नीफायर। तो इस केस में देखो यहाँ पर ये एंगल आपको थीटा गिवन है, ठीक है। अब ये अगर थीटा है और यहाँ पर आप एक नॉर्मल बनाओगे तो आपको ये एंगल भी थीटा ही है। तो यहाँ जो फर्स्ट एंगल ऑफ इंसिडेंस होगा रे के लिए नॉर्मल से, वो first angle of incidence I one, ये भी आर वन जो है वो I one के इक्वल होगा। फिर ये यहाँ पे ये वाला एंगल जो है वो आई टू हो जाएगा, ये वाला एंगल भी हो जाएगा आई टू, फिर ये यहाँ पे ये एंगल हो जाएगा I three और ये हो जाएगा आर थ्री, ठीक है। तो इस तरह से हमें एंगल्स यहाँ फाइंड करने होंगे। तो सबसे पहले I one angle की बात करें तो I one angle कितना हो जाएगा बच्चों, 90 माइनस थीटा, ठीक है। फिर ये भी 90 माइनस थीटा, ये भी 90 माइनस थीटा, तो यहाँ पर ये एंगल 90, ये एंगल 90, ये I one और आई टू मिला करके I one और I one, तो 90 माइनस थीटा 180 माइनस 2 थीटा। अब टोटल क्वाड्रिलेटरल का एंगल कितना होता है, 360, 90 90 तो 180, ये है 180 माइनस 2 थीटा, तो ये भी 2 थीटा होना चाहिए फिर, तो ये एंगल हो जाएगा 2 थीटा। तो आई टू कितना आ जाएगा यहाँ पर, आई टू हो जाएगा 90 माइनस 2 थीटा, ओके। फिर उसके बाद जो तीसरा एंगल बनेगा, देखो ये अगर आई टू है तो ये भी आई टू, अब ये थीटा है तो ये भी थीटा है ना, तो ये जो एंगल बनेगा ये एंगल अल्फा मान लेता हूं मैं, तो अल्फा कितना बन जाएगा यहाँ पे, अल्फा हो जाएगा 180 minus theta plus I two plus I two, तो ये हो जाएगा 180 माइनस ऑफ थीटा, I two कितना हो जाएगा 90 minus two theta plus 90 minus two theta, तो ये हो जाएगा 180 से 180 खत्म, 2 और 2 4 माइनस 3, तो ये हो जाएगा 90 माइनस नाइन्टी और 90 180, तो ये टोटल एंगल कितना होना चाहिए, टोटल एंगल होना चाहिए अपना 180, 180 में से थीटा और ट्वाइस ऑफ आई टू को माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा मेरे पास 3 थीटा, ओके। तो अल्फा की वैल्यू कितना हो जाएगी, 3 थीटा। अब अल्फा अगर 3 थीटा आ रहा है तो ये जो I three बनेगा, I three क्या हो जाएगा इस केस में, I three will be 90 minus alpha, this is 90 minus 3 theta, ठीक है। अब देखो I one वाले केस में क्या हुआ, T I R, I two वाले केस में भी क्या हुआ, टी I R, लेकिन जो I three third reflect incidence है उसमें तो रे बाहर निकली ना, तो थर्ड इंसिडेंस के लिए हम यहाँ बात कर लेते हैं, थर्ड इंसिडेंस की बात करें तो हम ऐसा लिख सकते हैं mu sine I three is one sine R three. अब यहाँ साइन आर थ्री, देखो साइन आर थ्री कैसे निकालेंगे, तो ये अगर थीटा है तो ये भी थीटा, तो आर थ्री कितना हो जाएगा नाइन्टी माइनस थीटा। अब यहाँ वैल्यू डालनी केवल आपको mu sine ninety minus three theta sine ninety minus theta, so mu will be cos theta by cos three theta. This is what, this is mu. तो म्यू आपसे पूछा गया इसमें पहले क्वेश्चन में, एक बार देखते हैं उसको हम। तो देखो यहाँ पे बोला है कि अ, अगर इमर्जिंग रे भी वापस पैरेलल होके निकले तो म्यू की वैल्यू कितनी होगी। तो अपना ऑप्शन यहाँ कौन सा हो जाएगा बेटा इस केस में, इस केस में आपका ऑप्शन हो जाएगा, तो option will be, uh, fourth, cos theta upon cos three theta. Okay, तो ये तो नाइनटीन्थ वाले पार्ट के लिए हो जाएगा, इलेवेंथ वाले पार्ट के लिए। फिर हमें ट्वेल्थ वाले पार्ट में इसमें थीटा और म्यू में रिलेशन बताना है। तो एक बार वापस हम उसी पर आ जाते हैं। यहाँ तक तो आपने नोट कर लिया बच्चों, एक बार इसको नोट कर लें। अब देखो हमने जैसे यहाँ पर I one, I to और I three find किया, हमें पता है कि देखो यहाँ पर जो I one वाला एंगल था ना, इसमें भी टी आई आर हुआ है, जो आई टू वाला एंगल ये था उसमें भी टी आई आर हुआ है, है ना। तो इसका मतलब 90 माइनस थीटा ये भी क्रिटिकल एंगल से बड़ा है, 90 माइनस टू थीटा, अब देखो हमें पता है 90 माइनस टू थीटा I one से तो छोटा है, लेकिन फिर भी ये क्रिटिकल से तो बड़ा है ना, क्योंकि यहाँ से भी टी आई आर हुआ है ना। और जो ये I three था, ये वाला एंगल I three, यहाँ टी आई आर नहीं हुआ, तो हम ये बोल सकते हैं कि जो I three है वो तो सी से छोटा है, लेकिन आई टू जो है वो सी से बड़ा है। ओके, I three C से छोटा होने का मतलब I three की वैल्यू क्या आई थी मेरे पास, 90 minus three theta less than C equals to 90 minus two theta. तो एक एक बार हम इन दोनों रिलेशंस को बारी बारी से काम में लेते हैं। तो 90 minus three theta is C. Okay, तो यहाँ पर आप, अ, पूरी इक्वेशन का साइन ले लो, तो साइन और यहाँ पे भी हो जाएगा साइन, तो ये हो जाएगा cos three theta वन अपॉन म्यू। अब देखो इसमें है ना एक चीज ध्यान रखना बच्चों कि जब हम बात कर रहे हैं कॉस थ्री थीटा की, तो कॉस थ्री थीटा जो है वो वन अपॉन म्यू से छोटा है, इसका मतलब थ्री थीटा को बड़ा होना चाहिए cos inverse one by mu से। इसका मतलब थीटा को बड़ा होना चाहिए one by three cos inverse one by mu से। एक रिलेशन तो ये आ गया। देन हम दूसरे केस में जब यहाँ यूज करेंगे तो देखो इस वाले केस में c जो है वो 90 माइनस टू थीटा से कम है, दोनों तरफ साइन लेंगे तो sine C less than sine 90 minus two theta, it means one by mu less than equals to cos two theta. इसका मतलब मैं कॉस इनवर्स, अब देखो वन बाई म्यू जो है वो कॉस टू थीटा से छोटा है, मतलब टू थीटा जो है वो इसके कॉस इनवर्स से, आ, देखो कॉस टू थीटा बड़ा है मतलब टू थीटा छोटा होना चाहिए, तो one upon mu cos inverse, तो इसका मतलब थीटा हम बोल सकते हैं लेस देन है one by two cos inverse one by mu से, तो इक्वल नहीं आएगा, ओनली लेस देन, ओके। तो थीटा जो है one by two cos mu inverse one by mu से छोटा होना चाहिए और one by three cos inverse one by mu से बड़ा होना चाहिए। एक बार ये वाला ऑप्शन देखते हैं कहाँ पे गिवन है हमें, तो देखें यहाँ पर हमारा जो ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन, ओके। तो, तो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा, this is fourth option correct, okay बच्चों। तो ये यहाँ पे अपना पैसेज वन कंप्लीट होता है। फिर आते हैं हम पैराग्राफ टू पे। पैराग्राफ टू में आपको यहाँ पर S one S two two slits जो है वो गिवन है, मतलब जो वाई डी एस सी एक्सपेरिमेंट अपन ऐसे करते हैं ना, स्लिट्स जो है वो इस तरह से होती है, यहाँ स्क्रीन होती है, उसको पूरा इन्होंने हॉरिजॉन्टल कर दिया सिस्टम को, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। लाइट्स जो है वो यहाँ से ऐसे इंसिडेंट होंगी, ठीक है, और फिर यहाँ पे अपने जो इंटरफेरेंस पैटर्न है वो बनते जाएंगे, ठीक है। इन्होंने ये बोला है कि जो स्लिट है ना इसको हमने ड्रॉप कर दिया, स्लिट को हमने क्या किया बच्चों, ड्रॉप किया है। अब जैसे ही स्लिट को सॉरी स्क्रीन को हमने ड्रॉप किया है तो ये स्क्रीन जो है वो ड्रॉप होगी, है ना। तो यहाँ पे हमने स्क्रीन को ड्रॉप कर दिया, इस तरह से। तो जैसे ही स्क्रीन को हमने ड्रॉप किया, इसका एक्सेलरेशन कितना है, जी, ओके, तो एक्सेलरेशन जी हो जाएगा जो कि यहाँ दिया हुआ है, और इसकी जो डिस्टेंस है वो क्या हो जाएगी, इनिशियल डिस्टेंस है डी और उसमें हाफ जी टी स्क्वायर और ऐड होता जाएगा टाइम के साथ। तो ये बोल रहे हैं सेंट्रल मैक्सिमा की स्पीड बतानी है टी इक्वल्स टू फोर पे। देखो जो स्क्रीन की वेलोसिटी होगी ना, यहाँ पे वाई कोऑर्डिनेट नीचे है ना, तो जो भी यहाँ पर ये एम फॉर सेंट्रल मैक्सिमा है ना, तो यहाँ पर जो स्क्रीन टी टाइम बाद वेलोसिटी गेन करेगी, वेलोसिटी ऑफ स्क्रीन कितनी हो जाएगी टी टाइम बाद, zero plus G T that is ten T, T equals to four second पे ये कितना हो जाएगा, दैट इज फोर्टी, है ना। और वाई डायरेक्शन जो है वो इन्होंने नीचे की तरफ मानी है ना, तो फोर्टी तो वाई डायरेक्शन में। अब सेंट्रल मैक्सिमा की पोजीशन तो हमेशा स्क्रीन के सेंटर पे होती है ना, तो स्क्रीन अगर मान लो यहाँ भी आ जाए, है ना, जैसे मान लो स्क्रीन जो है वो कुछ टाइम बाद यहाँ भी आ जाएगी, तो भी सेंट्रल मैक्सिमा तो यहीं बनेगा ना बीचों बीच। इसका मतलब सेंट्रल मैक्सिमा के पास केवल कौन सी स्पीड होगी, वाई कंपोनेंट बस। तो वाई कंपोनेंट कितना आएगा, फोर्टी मीटर पर सेकेंड। तो सेंट्रल मैक्सिमा की स्पीड हो जाएगी फोर्टी मीटर पर सेकेंड। कोई कंफ्यूजन इसमें? तो ये तो अपना पहला पार्ट हुआ। फिर इसके बाद आपको इसी में बताना है सेकंड पार्ट के लिए कि जो सेकंड मैक्सिमा है उसका सेंट्रल मैक्सिमा के रिलेटिव वेलोसिटी क्या होगी। देखो सेंट्रल मैक्सिमा के रिलेटिव वेलोसिटी बताना है। देखो स्क्रीन जब यहाँ नीचे गिर रही है ना, और वो भी कितने टाइम बाद, थ्री सेकेंड बाद, थ्री सेकेंड बाद आपको स्क्रीन की स्पीड कितनी मिलेगी, ये हो जाएगा जी इंटू थ्री यानी कि थर्टी, थर्टी तो स्क्रीन की स्पीड है ना। लेकिन हमें ये देखना है बच्चों कि जो स्क्रीन पे जहां अपने पास सेंट्रल मैक्सिमा बना है, ये तो सेंट्रल मैक्सिमा, और जहां पे कौन सा मैक्सिमा बोला है, सेकंड मैक्सिमा, सेकंड मैक्सिमा यहाँ कहीं बनेगा, तो सेकंड मैक्सिमा की डिस्टेंस जो y जिसको हम बोलते हैं या इन्होंने x बोला हुआ है, ये x distance हम कैसे मेजर करते हैं बच्चों, सेकंड मैक्सिमा के लिए, सेकंड मैक्सिमा के लिए हमें पता है कि ये हो जाएगा d sine theta equals to two lambda, है ना। स्मॉल एंगल के लिए साइन थीटा को अपन क्या लिखेंगे, साइन थीटा हो जाएगा x by d is two lambda. फिर जैसे यहाँ आएगा अपने पास x is two lambda by d, d dash बोल सकते हैं इसको हम, किसी भी इंस्टेंट पे जो स्क्रीन की डिस्टेंस है वो। फिर यहाँ पे x आ गया। अब देखो ये x भी तो चेंज होगा क्योंकि स्क्रीन नीचे गिर रही है ना, तो ये आपका एंगुलर पोजीशन सेम रहेगी, एंगुलर पोजीशन पे कोई इफेक्ट नहीं आएगा, लेकिन एंगल सेम है। अगर आप इस डिस्टेंस d को बढ़ा रहे हो तो x भी डी डैश जो है अगर वो बढ़ेगा तो एक्स भी बढ़ेगा, और जो एक्स बढ़ेगा तो देखो यहाँ जो वाई कंपोनेंट है ना वो तो इन दोनों मैक्सिमा के पास है, इसके पास भी है वाई कंपोनेंट, इसके पास भी है वाई कंपोनेंट, लेकिन एक कंपोनेंट एक्स डायरेक्शन में भी तो होगा जो इस एक्स को इंक्रीज करेगा। तो यहाँ पर हम अब we x निकाल लेते हैं। We x क्या हो जाएगा, two lambda by T D D dash upon D T. तो डी डैश हो जाएगा, ये हो जाएगा two lambda by D and that is G T. Okay, क्योंकि डी डैश की वैल्यू क्या थी यहाँ पे, डी डैश था मेरे पास D plus half G T square. तो इसका डिफ्रेंसिएशन जब आप करोगे तो ये हो जाएगा zero plus of G T. Okay, तो we x यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास। अब हमें इन्होंने रिलेटिव स्पीड पूछी है, ठीक है, तो यहाँ पे अब हम बाकी सारा डेटा जो है वो पुट करके देते हैं एक बार। तो अब यहाँ से बाकी सारा डेटा हम उठाते हैं, तो इन्होंने स्मॉल डी कितना दिया है वन एम एम, लैम्डा कितना दिया है सिक्स थाउजेंड एंगस्ट्रॉन्ग, तो six thousand angstrom ten power minus ten, two की जगह टू, लैम्डा की जगह रख दिया। स्मॉल डी कितना है बेटा one M M, ten power minus three, यहाँ कितना हो जाएगा टेन इंटू थ्री, तीन सेकेंड बाद की बात करिए ना, तो we x आएगा इस केस में six into six that is thirty six. तो यहाँ पे पावर से एक बार देख लेते हैं, तीन और तीन छः पावर सात पावर, तो ये आ जाएगा thirty six into ten power minus three that is three point six centimetre per second. तो रिलेटिव वेलोसिटी इन्होंने पूछी है, तो रिलेटिव वेलोसिटी के लिए क्या हो जाएगा अपने पास यहाँ पर, रिलेटिव वेलोसिटी के लिए हो जाएगा three point six centimetre per second. Y direction की वेलोसिटी काउंट नहीं करना है, केवल एक्स डायरेक्शन की वेलोसिटी हमें काउंट करनी है। तो यहाँ से फाइनली मेरा आंसर जो बनेगा ये, तो इस केस में जस्ट ए मिनट, तो इस केस में अपना आंसर हो जाएगा 3.6 सेंटीमीटर पर सेकेंड। ये सेकेंड ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ओके बच्चों, फिर इसी तरह से आपको थर्ड मैक्सिमा के लिए रिलेटिव स्पीड भी पूछी है, तो अगला पार्ट जो 14 आएगा उसमें देख लेते हैं हम 15 में। अब देखो आपको t इक्वल्स टू फोर पर सेंट्रल मैक्सिमा के एक तरफ का जो थर्ड मैक्सिमा है उसको दूसरी तरफ के थर्ड मैक्सिमा, तो देखो ऐसे ही थर्ड मैक्सिमा तो इस तरफ भी बनेगा, ये भी इधर we x speed से कुछ जा रहा होगा, तो जो रिलेटिव स्पीड आएगी थर्ड मैक्सिमा में v relative थर्ड मैक्सिमा ये कितना हो जाएगा two times of V X, क्योंकि वी वाई और वी वाई तो दोनों के पास है सेम डायरेक्शन में, वी एक्स अपोजिट डायरेक्शन में तो वही जुड़ेगा रिलेटिव में, तो वी एक्स कितना हो जाएगा ट्वाइस ऑफ, अब वी एक्स देखो जैसे पहले हमने यहाँ कैलकुलेट किया था ना, बिल्कुल वैसे ही कैलकुलेट करना आपको, है ना। तो यहाँ पे ये आ जाएगा आपके पास V X is two lambda, पहले तो एक्स लिख देते हैं टू लैम्डा, अच्छा यहाँ थर्ड मैक्सिमा की बात है थ्री लैम्डा हो जाएगा, है ना, three lambda by D D dash, so V X is three lambda by D और ये हो जाएगा जी टी। तो यहाँ थ्री लैम्डा रख दिया हमने, डी रख दिया, और जी टी, टी की वैल्यू कितना है बेटा, टी की वैल्यू है फोर सेकेंड, तो यहाँ पे फोर सेकेंड रख दो, तो ये हो जाएगा टेन इंटू फोर, तो it will be three one point eight और कितना हो जाएगा ट्वेल्व और थर्टी सिक्स, तो three point six into just a minute three lambda by D four forty, तो चार तीन बारह, बारह छंग बहत्तर, तो seven point two, just a minute. बच्चों यहाँ पे हमसे जो एक्सेलरेशन वाला पार्ट पूछा है, तो एक्सेलरेशन वाले पार्ट के लिए हमें क्या करना है, हमें इसका भी वापस डिफरेंशिएशन करना होगा। तो एक्सेलरेशन हो जाएगा three lambda by D G, और साथ में वाई डायरेक्शन का एक्सेलरेशन क्या होगा, तो जो स्क्रीन का है वही है, तो वाई डायरेक्शन में तो एक्सेलरेशन जो है वो तो स्क्रीन का जितना है उतना ही होगा, दैट इज जी, है ना। तो रिलेटिव एक्सेलरेशन केवल एक्स डायरेक्शन वाले आएगा, एक्स डायरेक्शन में कितना आएगा three six thousand ten to the power minus ten D ten to the power minus three G की वैल्यू टेन, तो कितना हो जाएगा यहाँ पर one point eight into ten to the power, तो ये कितना हो जाएगा चार तीन सात ten power minus three, okay eighteen, eighteen हो जाएगा, ओके। तो eighteen into ten power minus three ये यहाँ पे ओवरऑल एक्सेलरेशन, तो रिलेटिव एक्सेलरेशन कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा twice of x, twice of a कितना है eighteen ten to the power minus three is thirty six into ten to the power minus three, that is point zero three six. So second option will be correct. Okay बच्चों, तो यहाँ पे अपना सिंगल चॉइस वाला पार्ट जो है वो कंप्लीट होता है। नोट करें एक बार यहाँ तक आप। तो बच्चों हम शुरुआत करते हैं सेक्शन नेक्स्ट, जिसमें हम बात करेंगे more than one choice questions की। इसमें पहला क्वेश्चन आपको गिवन है, दो स्लैब आपको गिवन है। इसमें पहली वाली स्लैब में जो वेव की इक्वेशन गिवन है आपको, एक वेक्टर गिवन है A I K plus B J cap, और दूसरी वेव जो रिफ्रैक्ट होके गई उसके लिए दिया हुआ है C I K plus D J cap. I cap और जे केप डायरेक्शन ये आपको रिप्रेजेंट की गई है। म्यू टू और म्यू वन इंडेक्सेस आपको गिवन है। फिर इसके बाद आपसे यहाँ पे पूछा है कि नॉर्मल जो है, ये नॉर्मल का एन वेक्टर आपको दे दिया गया है, तो आपको यहाँ पे रिलेशन बताना है। देखो सिंपल सी बात है, यहाँ पे जो आई एंगल होता है, हमें पता है कि जो एंगल ऑफ इंसिडेंस होता है उसको ये आई हम माने और इस एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन को आर माने, तो बेसिक स्नेल रूल क्या कहता है, sine I mu one sine I is mu two sine R. अब इस बेसिक रूल की अगर हम बात करें तो साइन आई, अब यहाँ आई जो है वो कैसे निकालोगे आप? देखो रिफ्रैक्ट आर वन जो वेक्टर है वो किस तरह से है मेरे पास, ए आई केप और बी जे केप। अब ये रहा आई एंगल, तो ये भी कितना हो जाएगा ए। तो इस केस में साइन आई कितना हो जाएगा मेरे पास, साइन आई हो जाएगा perpendicular by hypotenuse root of A square plus B square. ये तो साइन आई की वैल्यू। सेम इसी तरह से जो आपके पास are to vector है इस तरह से, तो इस are to vector के लिए क्या दिया हुआ है, C I plus D J. So this is C and this is D and this is what, this is R. तो इस केस में sine R will be what, perpendicular C divide by hypotenuse D square plus C square. तब यहाँ पर म्यू वन कितना हो जाएगा इस केस में, म्यू वन साइन आई कितना हो जाएगा, A upon root of A square plus B square. फिर mu two sine R that is C upon root of C square plus D square. तो finally mu one A root of A square plus B square, mu two C root of C square plus D square. तो ये अपने पास पहला इक्वेशन तो आ जाएगी। दूसरा हमें ये पता है कि जो भी स्नेल का सेकंड रूल क्या बोलता है कि जो भी यहाँ पे वेक्टर्स होंगे वो एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगे, सॉरी एक ही प्लेन में होंगे। एक ही प्लेन में जब तीन वेक्टर हो तो तीन वेक्टर के को प्लेनर होने की कंडीशन क्या होती है कि किसी भी दो का अगर हम क्रॉस करें और उसको तीसरे से डॉट करें तो हमेशा जीरो आना चाहिए, तो ये आ जाएगा, क्योंकि जो क्रॉस वेक्टर करने से आएगा वो क्रॉस, जैसे एन और are to को क्रॉस किया तो एन और are to का क्रॉस ऐसे आएगा परपेंडिकुलर, तो इस आर वन से ये 90 डिग्री एंगल बना रहा है ना, तो इस एन और आर का जो क्रॉस आएगा ये वाला, इसका आर वन से डॉट प्रोडक्ट कितना होना चाहिए, जीरो। तो मेरा थर्ड ऑप्शन यहाँ वो करेक्ट हो जाएगा। ओके, तो ये इसमें सेकंड और थर्ड दोनों करेक्ट हैं।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं बच्चों, इसमें यहाँ पर एक ग्लास स्लैब है और इसमें हमने एक कोटिंग की हुई हमने मटेरियल की, इधर एयर है और इधर यहाँ पर एन टू इंडेक्स का एक मीडियम है। ये बोल रहे हैं कि एन वन जो है वो तो वन पॉइंट फोर है, तो एन वन तो वन पॉइंट फोर, एन टू कितना है, एन टू है वन पॉइंट फाइव। ओके, अब पहले केस में बोल रहे हैं कि एयर से अगर मान लो ग्लास की तरफ रे जाती है, है ना, तो पहला केस में एयर से ग्लास की तरफ रे, रे को ले जाना है, तो ये एयर से जो रे आएगी वो ग्लास में मैं मान लेता हूँ यहाँ कहीं जाके मिलेगी। ओके, तो अब आपको फोकल लेंथ बताना है सिस्टम की। देखो ये जो है ना यहाँ पे कोटिंग, ये कोटिंग एक तरह से मिर लेंस का काम नहीं करेगी, ये केवल एक गॉगल की तरह काम करेगी। गॉगल मतलब दो पैरेलल फेस है ना, तो इसकी कोई कन्वर्जिंग या डाइवर्जिंग पावर नहीं होगी, तो इसको सिंपल रिमूव कर दो, है ना। कोटिंग को हमेशा रिमूव कर दें सिस्टम को इजी बनाने के लिए। तो ऐसा मान लो कि सिंपल एक एयर है और एक यहाँ पे एन टू ग्लास का मीडियम है, तो इस केस में देखो mu R upon V, sorry mu R upon V minus of mu I upon U. अब म्यू आर कितना है यहाँ पे, ये है वन पॉइंट फाइव, वन पॉइंट फाइव और वी कितना हो जाएगा इस केस में, वी हो जाएगा इस केस में, ये हमें बताना है, इसी को तो फोकल लेंथ बोल रहे हैं हम। Mu I that is one और यू कितना है minus of infinite, one point five minus of one, R radius की वैल्यू कितना है बेटा इसमें, इसमें रेडियस आपको गिवन है, रेडियस की टर्म्स में गिवन है। ओके, तो यहाँ रेडियस जो है वो प्लस में आ जाएगा पहली बार में, तो ये कितना आएगा one point five by V is point five by R, तो v is three R. तो फाइनली यहाँ पे जो आंसर बनेगा फर्स्ट केस का वो क्या बनेगा, थ्री आर. ओके, फिर यहाँ पे जब हम दूसरे केस के लिए सॉल्व करते हैं तो दूसरे केस में देखना बच्चों, जब हम इधर से रे इंसिडेंट करवाएंगे ना तो ये रे कहाँ मिलेगी, मान लिया यहाँ मिल रही होगी, है ना, तो दूसरे वाले केस के लिए देखना mu R upon V minus of mu I upon U. अब म्यू आर कितना है बेटा इसमें, देखो म्यू आर जो यहाँ पर है वो है, देखो रिफ्रैक्शन के बाद रे एयर में गई ना, तो ये हो जाएगा एफ टू। इसको भी आप चाहें तो एफ वन लिख सकते थे, कोई दिक्कत नहीं है, एफ वन ही है ये तो खैर, है ना। यहाँ एफ टू, म्यू आई कितना था वन पॉइंट फाइव, इधर infinite, one minus one point five divide by R, so one upon F two will be One by two R negative. So अच्छा, माइनस आने का मतलब यहाँ पे क्या है, माइनस आने का मतलब सिस्टम जो है वो कन्वर्जिंग नहीं होगा। इसका मतलब ये रे जो है ये इस तरह से नहीं मिलेगी, जबकि ये रे कैसे मिलेगी, तो इसको थोड़ा सा डायग्राम को अब करेक्ट करना पड़ेगा हमें, है ना। पहले तो हमने कन्वर्जिंग ही मान के किया, लेकिन फिर बाद में पता चला कि सिस्टम जो है वो एक्चुअली डाइवर्जिंग की तरह काम कर रहा होगा। ओके, तो फाइनली अपने पास एफ टू कितना आ रहा है, माइनस ऑफ टू आर। तो मॉड पूछा है, that will be third option. तो यहाँ पे फर्स्ट और थर्ड दोनों इसके ऑप्शंस हो जाएंगे डिपेंडिंग ऑन कि वेव किस डायरेक्शन से आके इस पे हिट करती है। ओके बच्चों, फिर इसके बाद आ जाते हैं हम थर्ड ऑप्शन पे, थर्ड क्वेश्चन पे। देखिए बच्चों, यहाँ पर आपको एक ट्रांसपेरेंट स्लैब गिवन है थिकनेस डी की। ओके, अब इसमें जैसे जैसे यहाँ पे जेड बढ़ेगा, मतलब जैसे जैसे डेप्थ बढ़ेगी एन जेड जो है वो इंक्रीज होगा। तो इसका मतलब अगर हम देखें तो ये एक रेयरर मीडियम की तरह काम कर रहा है ऊपर से, और इधर ये एक डेंसर मीडियम की तरह काम कर रहा है। ठीक है, क्योंकि जेड बढ़ने पे एन जेड इंक्रीज हो रहा है ना, refractive index N Z that increase with Z. Okay, फिर यहाँ पे हमने एक स्लैब को, अ, रे को इंसिडेंट करवाया, तो यहाँ पे ये जो है ये इसमें कितना दूर से रे इमर्ज होगी, एक तो ये वाला पॉइंट है। देखो अगर मान लो केवल कांस्टेंट इंडेक्स होता है ना, कांस्टेंट इंडेक्स होता तो भी ये रे जो है ये एक बार तो नॉर्मल की तरफ मुड़ती, लेकिन यहाँ पे क्या होगा कि ये नॉर्मल की तरफ मुड़ती ही जाएगी, क्योंकि कंटिन्यूसली और डेंसर मीडियम में जा रही है ना। तो इसका मतलब यहाँ पे ये रे जो है वो कंटिन्यूसली नॉर्मल की तरफ मुड़ती जाएगी, और ये यहाँ जाने के बाद फाइनली फिर ये जितना भी डेविएशन है, देखो पैरेलल ग्लास स्लैब में हमें पता है कि फाइनल डेविएशन ओवरऑल कितना हो जाता है, कैंसिल हो जाता है ना। तो जब ये रे निकलेगी तो फाइनली तो ये उसी डायरेक्शन में निकलेगी जिस तरफ से आई थी, है ना। तो यहाँ पे इस तरह का पाथ फॉलो होगा, तो जो फाइनल एंगल है वो तो हमेशा कैसा होगा, क्योंकि यहाँ पे ये जो एन टू है, अच्छा अब यहाँ पे देखो एन टू जो है वो क्या होगा वो हमें देखना है। तो इसमें ये जो फाइनल एंगल है उसको एन टू डिसाइड करेगा। तो हम जब यहाँ पे सक्सेसिव रिफ्रैक्शन लगाएंगे हर स्लैब के लिए, ऐसे डिफरेंट डिफरेंट इंडेक्स की स्लैब माने, तो हर स्लैब में जब आप सक्सेसिव रिफ्रैक्शन लगाओगे तो क्या हो जाएगा, N I sine theta I equals to N one sine theta one, फिर दूसरी इक्वेशन बनेगी N two sine theta two, फिर इस तरह से चलते चलते फाइनली आएगा N final sine theta final. अब एन फाइनल क्या है, फाइनल तो एन टू है ना, तो इस केस में ही हम इन दोनों को जब इक्वेट करेंगे तो ये हो जाएगा मेरे पास N one sine theta I equals to N two sine theta F. तो ये मेरे पास एक तो थर्ड ऑप्शन हो गया। ओके, अब देखो ये जो डिस्टेंस एल है ना, ये इस बात पे डिपेंड करेगा कि ये रे कितना बेंड हो रही है। सोचो अगर एक ही बार रिफ्रैक्शन होता, मतलब ये एन जेड वेरिएबल के बजाय कांस्टेंट होता, तो ये रे थोड़ा सा ऐसे जाके यूं आ जाती, लेकिन ये कंटिन्यूअसली नॉर्मल की तरफ बेंड होती गई, इसलिए एल कम हुआ होगा। तो ये एल इस बात पे डिपेंड करेगा, एन टू पे तो डिपेंड करेगा नहीं, देखो है ना, ये एल तो इंडिपेंडेंट है, सही बात है ये तो कि डिपेंड नहीं करेगा, लेकिन एल डिपेंड करेगा एन जेड पे। जो वेरिएशन आ रहा है, जो कर्व पाथ आ रहा है, तो इस एन जेड की वजह से आ रहा है ना, वेरिएबल रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वजह से ऐसा हुआ है। तो फाइनली ये सेकंड ऑप्शन भी मेरा करेक्ट हो जाएगा। तो इसके मेरे तीन ऑप्शन करेक्ट हो जाएंगे, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। ओके बच्चों, नोट करें एक बार यहाँ तक। बच्चों अगले फोर्थ क्वेश्चन में आपको एक आइसोसेलेस प्रिज्म गिवन है, इसका प्रिज्म एंगल ए है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है, और इसमें गिवन है कि जो मिनिमम डेविएशन एंगल है वो भी ए के इक्वल है। ओके, तो आपको यहाँ पे कौन सा करेक्ट ऑप्शन है वो बताना है। तो एक बार हम इसकी शुरुआत करने के लिए आगे बढ़ते हैं। देखो एक आइसोसेलेस प्रिज्म आपको गिवन है, इसका prism angle A, minimum deviation के केस में हमें पता है डेविएशन का फॉर्मूला होता है I plus E minus A. I और ई की वैल्यू भी आई के इक्वल होती है ना, तो इसका मतलब two I is two A, so I is A. हमें ये भी पता है मिनिमम डेविएशन के केस में जो आर वन और are two equal होते हैं वो ए बाई टू के इक्वल होते हैं। तो आर वन कितना हो जाएगा ए बाई टू, लेकिन ए तो आई की वैल्यू है, तो हम इसको I one by two बोल सकते हैं। इसका मतलब मिनिमम डेविएशन के केस में आर वन जो है वो I one by two के इक्वल होगा। ओके, फिर इसके बाद हम यहाँ बात करते हैं म्यू क्या होता है, sine A plus delta M by two upon sine A by two. तो sine A plus A by two upon sine A by two. तो sine A plus A by two ये क्या हो जाएगा मेरे पास, two sine A by two cos A by two sine A by two cancel out. इससे मेरे पास जो म्यू बाई टू वो आएगा कॉस ए बाई टू के इक्वल, तो ए हो जाएगा two cos inverse म्यू बाई टू के इक्वल। ये तो हो गया हमारे पास ए की वैल्यू। ओके, देन इसके बाद हम बात करते हैं, जैसे हमने निकाला, अब हमसे ये भी पूछा गया कि जब यहाँ पर लाइट रे जब सरफेस के टेंजेंशियल होगी तो उस केस में एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना होगा। देखो जब भी कोई लाइट रे अगर टेंजेंशियल इसमें निकलती है, है ना, तो मान लो ये लाइट रे से टेंजेंशियल निकलेगी, अगर ये लाइट रे टेंजेंशियल होगी तो उस केस में हमें ये पता है कि जो एंगल है ये ई की वैल्यू कितनी होगी, 90, ई की वैल्यू 90 तो आर वन कितना हो जाएगा सी, सॉरी आर टू, तो आर वन कितना हो जाएगा ए माइनस सी। तो जब ई की वैल्यू 90 है तो आर वन हो जाएगा ए माइनस सी। तो इस केस में रे टेंजेंशियल जब निकलेगी तो टेंजेंशियल रे के केस में देखते हैं E is 90, इसका मतलब are to जो है वो सी के इक्वल है, मतलब आर वन जो है वो ए माइनस सी के इक्वल, क्योंकि R one plus R two बराबर ए होता है। तो अब यहाँ पे आर वन हमें पता है, अब हम इक्वेशन ऑफ बेसिक इक्वेशन लगा सकते हैं ना, one sine I one equals to mu sine R one, तो sine I one equals to mu sine A minus C. इसको हम लिख सकते हैं sine A cos C cos A sine C, यहाँ म्यू साइन ए, इसको हम लिख सकते हैं one minus sine square C plus cos A, sine C की वैल्यू हो जाएगी वन बाई म्यू, तो ये हो जाएगा mu sine A one minus one upon mu square, okay, plus mu cos A one by mu, okay. फिर जब आप इसको कैंसिल करोगे तो ये म्यू से म्यू खत्म, तो ये म्यू से म्यू खत्म, ये फाइनली क्या आ जाएगा मेरे पास, sine I is mu sine A one minus one upon mu square plus cos A, okay. तो ये साइन आई की वैल्यू जाएगी। इससे हमें यहाँ पर इन्होंने पूछा है तो यहाँ पर इन्होंने हमसे पूछा है कि आई क्या होगा, तो आई हो जाएगा इस केस में साइन इनवर्स म्यू। अब यहाँ पर साइन ए की वैल्यू हमें बतानी है, तो साइन ए और यहाँ पे साइन सी को जो है हमें रिप्लेस करना होगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा इसको एलसीएम लेके हम सॉल्व करेंगे। तो देखो mu sine I A mu square minus one upon mu, इससे ये कैंसिल आउट हो जाएगा प्लस कॉस ए। तो finally sine inverse sine A mu square minus A cos A. अब म्यू स्क्वायर को हम यहाँ पे कैसे रिप्लेस कर सकते हैं, म्यू की वैल्यू हमने निकाल रखी है ना टू कॉस इनवर्स, म्यू की वैल्यू कितनी अपने पास two cos A by two. तो यहाँ से जो म्यू की वैल्यू है two cos A by two, उसको जब हम यहाँ पे रख देंगे तो अपना जो एक और ऑप्शन है थर्ड ऑप्शन वो भी आ जाएगा। तो इस केस में कौन कौन सा ऑप्शन आ जाएगा अपने पास, फर्स्ट और थर्ड करेक्ट आ जाएगा। फोर्थ ऑप्शन में बोला है कि I one अगर ए है तो जब I one की वैल्यू ए के इक्वल होगी, है ना, जब I one की वैल्यू ए के इक्वल है तो, तो मिनिमम डिविएशन की कंडीशन है, और मिनिमम डिविएशन कंडीशन में ये रे जो है वो बेस के पैरेलल चलेगी, है ना। तो मिनिमम डिविएशन की कंडीशन में ये रे जो है वो बेस के पैरेलल चलेगी। तो फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ यहाँ करेक्ट होगा। बच्चों यहाँ पे आपके सामने क्वेश्चन है, आपको N1 और N2 index के दो लेंस गिवन है, दो एक प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस है, इनको चिपका करके एक नया लेंस बनाया गया है। N1 की वैल्यू n गिवन और N2 की value n plus delta n given है, ओके। और फोकल लेंथ क्या है, f प्लस डेल्टा f, जब N1 N2 अलग अलग हैं और जब दोनों सेम है तो इसकी फोकल लेंथ आपको कितनी गिवन है, f। तो एक बार हम इसी को आगे सॉल्व करते हैं। तो इस केस में आपको सबसे पहले तो यहाँ पर जो दो लेंस गिवन है वो बना देते हैं अपन, एक तो प्लेनो कॉन्वेक्स और एक और ये वाला दूसरा वाला प्लेनो कॉन्वेक्स, ठीक है। तो F1, one upon F one कैसे निकालेंगे बच्चों, N one minus one, one upon R, one upon F two क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा N two minus one, one upon R, ठीक है। एफ नेट क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा one upon F one plus one upon F two, तो ये हो जाएगा N one minus one upon R plus N two minus one upon R. तो इस केस में एफ नेट क्या हो जाएगा, यहाँ पर एफ नेट हो जाएगा R upon N one minus N two minus two. ये सिंपल यहाँ पे एफ नेट का हमने एक जनरल फॉर्मूला निकाल लिया, इसमें अभी तक हमने कोई अप्रोक्सीमेशन नहीं लगाया है, सिंपल हमने जनरल वैल्यू निकाली है बस, ओके। अब यहाँ पे हम वैल्यू पुट करते हैं, जब एन वन और एन टू इक्वल हो, तो उस केस में देखते हैं एफ नेट कितना दिया हुआ है, एफ के इक्वल दिया हुआ है। तो इस केस में F net that is R upon N, sorry यहाँ प्लस आ जाएगा, N one plus N two, तो N plus N minus two is F, तो R is two N minus one F, ये हो जाएगा यहाँ पर आर की वैल्यू। ओके, फिर दूसरे केस में जब आपको दिया हुआ है कि एन वन को अगर हम एन माने और एन टू को एन प्लस डेल्टा एन माने, तो एफ नेट की वैल्यू क्या आएगी बेटा, एफ नेट आ जाएगा R upon N one plus N two minus two, यही है ना। इसमें वैल्यू पुट करेंगे हम तो ये आर कितना आ जाएगा यहाँ पर, N N plus delta N minus two, तो इट विल बी, और एफ नेट की वैल्यू क्या हो जाएगी, F plus delta F. Okay, तो यहाँ पर ये हो जाएगा, आर की वैल्यू हम क्या रख सकते हैं यहाँ पर, आर की वैल्यू जो है यहाँ से two N minus one F रख सकते हैं, तो two N minus one F, और इधर आ जाएगा two N minus two plus delta N. ठीक है, इस पूरी इक्वेशन को मैं ऐसा करता हूँ एफ से डिवाइड कर देता हूँ, तो ये क्या हो जाएगा, one plus delta F upon F is two N minus one, two N minus one, यहाँ भी क्या आ जाएगा N minus one plus delta N. Okay, फिर इसमें डेल्टा एफ बाई एफ की वैल्यू हम निकालेंगे, तो ये two N minus one plus delta N minus one, इसको आप सॉल्व करेंगे बच्चों तो आपके पास ये आ जाएगा minus delta N two N minus one delta N plus delta N, okay plus delta N. अब यहाँ पे डेल्टा एन को एन माइनस वन से काफ़ी स्मॉल बोला गया है, तो डेल्टा एन अगर एन माइनस वन से काफ़ी स्मॉल हुआ तो हम उस डेल्टा एन को इग्नोर कर सकते हैं ना। तो यहाँ पे डेल्टा एन जो है वो लेस लेस देन है एन माइनस वन, इसका मतलब delta F upon F equals to minus of delta N twice of N minus one. ये हमारे पास एक रिजल्ट आता है। अब इस रिजल्ट में आपको एक वैल्यू पुट करनी है। आपको इन्होंने ये बोला हुआ है कि अगर सबसे पहले तो यहाँ पे रिलेशन फर्स्ट ऑप्शन पढ़ते हैं। फर्स्ट ऑप्शन क्या दिया हुआ है कि relation between delta F and F Delta F by F and delta N upon N remains unchanged if both the convex surface are replaced by concave surface. देखो अगर आप कॉन्वेक्स सरफेस की जगह कॉन्केव सरफेस भी करते हो ना तो केवल आर की जगह माइनस आर आएगा, इतना ही चेंज होगा ना, लेकिन आर तो वैसे ही फाइनल आंसर में नहीं आ रहा है। तो जब आर फाइनल आंसर में नहीं आ रहा है तो फिर हमारे यहाँ पे आ, कोई डिफरेंस यहाँ पे आएगा ही नहीं इस वजह से, है ना। तो कॉन्वेक्स या कॉन्केव सरफेस उसका कोई यहाँ फर्क नहीं पड़ेगा। ओके, देन इसके बाद हमारे पास सेकंड दिया हुआ है कि एन की वैल्यू 1.5 गिवन है, डेल्टा एन आपको गिवन है, और उसके बाद यहाँ पर इन्होंने एफ दिया हुआ है, तो डेल्टा एफ की वैल्यू पूछी है ना। तो एक बार यहाँ पे इसी में वैल्यू पुट कर देते हैं हम, delta F is delta F upon F, F कितना गिवन है आपको, एफ गिवन है यहाँ पर 20 सेंटीमीटर, तो 20 सेंटीमीटर तो ये आ जाएगा। फिर डेल्टा एन आपको गिवन है ten to the power minus three, okay, तो delta N ten power minus three, two N कितना है वन पॉइंट फाइव माइनस वन, और डेल्टा एन को इग्नोर कर देंगे फिर इसमें, तो ये फाइनली मेरे पास कितना आ जाएगा, डेल्टा एफ इज, ये कितना है one point five minus one two, तो ये हो जाएगा twenty into ten to the power minus three, तो सेंटीमीटर के हिसाब से देखो तो ये पॉइंट जीरो टू सेंटीमीटर, तो ये डेल्टा एफ की वैल्यू जाएगी पॉइंट जीरो टू सेंटीमीटर जो कि करेक्ट है, तो आपका जो सेकंड ऑप्शन है वो भी करेक्ट है। फिर तीसरे केस में इन्होंने बोला है कि अगर डेल्टा एन अपॉन एन जो है वो लेस देन जीरो हो, मतलब डेल्टा एन अपॉन एन वाला फैक्टर अगर लेस देन जीरो है तो यहाँ माइनस और आ रहा है, तो डेल्टा एफ अपॉन एफ तो क्या हो जाएगा पॉजिटिव। तो अपना फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड जो है वो तीनों करेक्ट हैं। चौथा ऑप्शन ये बोल रहा है कि डेल्टा एफ अपॉन एफ, देखो डेल्टा एन अपॉन एन से लेस देन है क्या, नहीं। क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पर जो डेल्टा एन अपॉन एन है, है ना, अगर आप डेल्टा एन अपॉन एन में कंपेयर करते हो तो एन माइनस वन से डिवाइड कर रहे हो ना आप, तो है ना, हमें पता है कि डेल्टा एन अपॉन एन जो है वो हमेशा ज्यादा होगा, छोटा होगा किससे, डेल्टा एन अपॉन एन जो है वो हमेशा छोटा होगा delta N upon N minus one से। ये तो हमें पता है भैया, अगर हम छोटी वैल्यू से डिवाइड करते हैं आंसर बड़ा आएगा। तो जब डेल्टा एन अपॉन एन छोटा है हमेशा, खाली वैल्यू की बात कर रहा हूं अपन, है ना, तो अपन जब वैल्यू की बात कर रहे हैं तो इस वैल्यू की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, डेल्टा एफ अपॉन एफ, है ना। तो इसका मतलब हम ये बोल सकते हैं कि जो डेल्टा एन अपॉन एन है वो डेल्टा एफ अपॉन एफ से यहां पर कम है। तो मॉड वाइज अगर हम बात करेंगे तो डेल्टा एफ अपॉन एफ जो है वो इस केस में डेल्टा एन अपॉन एन से ज्यादा होगा। तो बच्चों यहां से क्लियर है कि डेल्टा एफ अपॉन एफ हमेशा डेल्टा एन अपॉन एन से बड़ा होगा, ना कि छोटा। तो अपना जो फोर्थ ऑप्शन है वो गलत हो जाएगा, है ना। तो इसका फर्स्ट, सेकंड, थर्ड तीनों यहाँ करेक्ट हो जाएंगे। ओके बच्चों, नोट करें एक बार इसको।
नेक्स्ट आता है सिक्स क्वेश्चन। सिक्स क्वेश्चन में आपको बोला है light source which emit two wavelength lambda one and lambda two is used in a Young's double slit experiment. If recorded fringe width for lambda one and lambda two are beta one beta two. देखो हमें पता है कि बीटा जो होता है वो lambda capital D upon small D होता है ना, यानी कि बीटा जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है लैम्डा के। तो लैम्डा जिसके लिए ज़्यादा होगा उसके लिए बीटा भी ज़्यादा होगा। अब हमें पता है lambda two greater than lambda one, इसका मतलब beta two also greater than beta one. First option correct. Then इसके बाद हम बात करते हैं, देखो स्क्रीन की जो विड्थ है ना वो तो फिक्स है, है ना। तो जैसे मान लो सपोज स्क्रीन इतनी विड्थ की है, अब आप इसमें बड़ी बड़ी फ्रिंजेस बनाओगे तो जो फ्रिंजेस चौड़ी है उनकी नंबर कम आएंगे ना, है ना। तो जैसे मान लो चौड़ी चौड़ी फ्रिंजेस बनाओगे, एक एक फ्रिंज आप इतनी चौड़ी बनाओगे तो नंबर कम हो जाएगा। और अगर आप इसी स्क्रीन पे पतली पतली फ्रिंजेस बनाते हो ऐसे कम चौड़ाई की, तो उसका नंबर बढ़ जाएगा, है ना। तो हमें ये पता है कि अगर नंबर ऑफ फ्रिंज विड्थ को मैं यहाँ एम बोलता हूँ, इन्होंने क्या बोला है, एम बोला है ना, और एक फ्रिंज विड्थ को बीटा मानता हूँ, तो एम इंटू बीटा जो है वो इस डिस्टेंस या विड्थ के बराबर हो जाएगा। तो विड्थ तो कांस्टेंट है ना, तो हम ये बोल सकते हैं कि M one beta one equals to M two beta two, और ये पूरी जो विड्थ है वो डब्ल्यू के इक्वल होगी, स्क्रीन विड्थ के इक्वल। तो इसका मतलब जिसके लिए फ्रिंज विड्थ ज़्यादा उसके लिए एम कम हो जाएगा ना। तो बीटा टू अगर ज़्यादा है बीटा वन से, इसका मतलब एम वन कम होगा एम टू से। ओके, तो M one sorry beta one जो कम है ना उसके लिए ज़्यादा होगा ना, तो एम वन ज़्यादा होगा एम टू से। ओके, तो M two less M one greater than M two, ये अपना सेकेंड ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। फिर इसके बाद हम बात करते हैं इसके थर्ड ऑप्शन में, ये बोल रहे हैं from the central maximum third maximum of lambda two overlap fifth maximum of lambda one. अब फिफ्थ देखो, third maximum of lambda two क्या होगा, third maxima of lambda two, तो डेल्टा एक्स कितना आना चाहिए उसके लिए, three lambda two, three into lambda two के कौन सा है यहाँ पे सिक्स हंड्रेड, तो ये आ जाएगा एटीन हंड्रेड। फिर इसी तरह से फिफ्थ मैक्सिमा मिनिमा बताना है हमें लैम्डा वन का, तो फिफ्थ मिनिमा अगर लैम्डा वन का बताना तो डेल्टा एक्स क्या हो जाएगा, three into lambda one, sorry fifth minima के लिए क्या हो जाएगा, देखो फर्स्ट मिनिमा के लिए लैम्डा बाई टू का डिफरेंस होता है ना, तो फिफ्थ के लिए हो जाएगा फोर पॉइंट फाइव लैम्डा, तो ये हो जाएगा यहाँ पर 4.5 लैम्डा वन, तो 4.5 लैम्डा वन कितना है 400, तो ये 800। तो देखो, देखो दोनों के लिए पाथ डिफरेंस सेम आ रहा है, मतलब 1800 जो नैनो, अ, 1800 नैनोमीटर जो पाथ डिफरेंस है वहां पे थर्ड का मैक्सिमा बनेगा और फिफ्थ वा-, अ, लैम्डा टू का तो थर्ड मैक्सिमा बनेगा और लैम्डा वन का फिफ्थ मिनिमा बनेगा। तो इसका मतलब ये दोनों कोइंसाइड करेंगे। ओके, फिर इसके बाद यहाँ पे एंगुलर सेपरेशन की बात की है। देखो एंगुलर सेपरेशन जो होता है ना फ्रिंजेस के बीच में, वो होता है लैम्डा बाय स्मॉल डी। तो हमें पता है कि एंगुलर सेपरेशन भी लैम्डा के हिसाब से चेंज होगा, तो लैम्डा टू ज़्यादा होने की वजह से लैम्डा टू वालों का एंगुलर सेपरेशन ज़्यादा होगा, जबकि फोर्थ ऑप्शन बोल रहा है कि लैम्डा वन के लिए ज़्यादा होना चाहिए, गलत हो गया है तो, तो अपना फर्स्ट सेकंड थर्ड यहाँ करेक्ट है, फोर्थ ऑप्शन जो है वो गलत है। ओके बच्चों, सिक्स क्वेश्चन कंप्लीट होता है। नेक्स्ट आपको बोला हुआ है कि यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में आपको यहाँ पे सेपरेशन स्लिट का दिया हुआ है डी, वेवलेंथ गिवन है लैम्डा, इंटेंसिटी जो है वो आपको यहाँ पर आई गिवन है। यहाँ पे स्लिट वन की इंटेंसिटी को फोर टाइम्स दिया हुआ है स्लिट टू की इंटेंसिटी से, तो I one is four times of I two. पहली चीज तो ये है ना। तो यहाँ पे डी अगर लैम्डा के इक्वल हो तो क्या होगा? देखो हमें पता है कि मैक्सिमा के लिए, मैक्सिमा की कंडीशन क्या होती है, D sine theta equals to N lambda. अब एन को हम कैसे निकालेंगे, D sine theta upon lambda, ठीक है। अब यहाँ जो डी लैम्डा के इक्वल है तो यहाँ पे डी और लैम्डा इक्वल होने से एन कितना आ जाएगा, ओनली साइन थीटा। अब साइन थीटा की इंटीजर वैल्यू तो केवल वन होती है ना, है ना। तो अब साइन थीटा भी वो एन वन कब आएगा, n equals to one, theta equals to ninety. इसका मतलब इनफाइनाइट डिस्टेंस, सेंट्रल मैक्सिमा से इनफाइनाइट डिस्टेंस जाने के बाद पहला मैक्सिमा बनेगा। लेकिन हमें पता उसके लिए इनफाइनाइट बड़ी स्क्रीन चाहिए, तो हम इनफाइनाइट बड़ी स्क्रीन तो रख नहीं पाएंगे। इसका मतलब फर्स्ट मैक्सिमा हम कभी ऑब्जर्व कर ही नहीं पाएंगे और हमें केवल एक मैक्सिमम मिलेगा, और ये एक मैक्सिमम कौन सा वाला होगा, ये होगा सेंट्रल मैक्सिमम, ठीक है। तो डी अगर लैम्डा के इक्वल हो तो सेंट्रल मैक्सिमा हो जाएगा। अब यहां पर सेकंड है, अगर लैम्डा और टू लैम्डा के इक्वल हो तो फिर तो ऑब्वियसली बात है यहाँ पर ये लैम्डा डी जो है वो लैम्डा से बड़ा और टू लैम्डा से छोटा है, तो एन की वैल्यू जो 90 डिग्री एंगल है ना, जब यहाँ 90 डिग्री रखोगे तो उस केस में एन एक से ज्यादा आ जाएगा, मतलब थीटा 90 पे जाने पे तो एन एक से ज्यादा हो रहा है, तो 90 से पहले एन की वन वैल्यू मिल जाएगी ना। इसका मतलब फिर आपको वहां पे सेंट्रल मैक्सिमा से जो सेंट्रल मैक्सिमा है उसके अलावा आपको कम से कम एक मैक्सिमा और मिल जाएगा एक तरफ, है ना, बिसाइड सेंट्रल मैक्सिमा, तो at least one more maximum will be observed on the screen, ठीक है। एटलीस्ट वन का मतलब यहाँ पे ये बोला है कि जो n की वैल्यू वन है, है ना, तो इस केस में आपको at least one more maxima will be observed on the screen. बिल्कुल ठीक बात है, क्योंकि यहाँ पे जो फर्स्ट नंबर का मैक्सिमा है वो इनफाइनाइट के बजाय कम पे आ जाएगा, है ना। फिर इसके बाद थर्ड में intensity of light falling on slit one is reduced so that it becomes equals to slit two। देखो आप I1 को रिड्यूस कर रहे हो, है ना, I1 को अगर रिड्यूस करेंगे, है ना, तो इससे क्या होगा, जो मैक्सिमम इंटेंसिटी है वो तो डिक्रीज होगी ना, क्योंकि मैक्सिमम में तो दोनों के रोल होता है, तो मैक्सिमम इंटेंसिटी डिक्रीज। लेकिन जब I1 I2 equal हो जाएंगे तो जो डार्क फ्रिंज है वो भी डिक्रीज, वो भी एकदम डार्क हो जाएगी, तो यहाँ पे डार्क फ्रिंज की जो इंटेंसिटी है वो भी कम होगी। तो यहाँ पे जब I1 को रिड्यूस करेंगे तो ब्राइट वाली भी रिड्यूस होगी और डार्क वाली भी रिड्यूस होगी, है ना, जबकि ये उल्टा बोल रहा है तो ये गलत हो गया अपना। फिर fourth, if the intensity of light falling on the slit two is increased so that it will become equals to slit one। अब यहाँ पे आपने I2 को जो है वो इंक्रीज कर दिया, I2 को अगर इंक्रीज कर दिया, अगर आप I2 को बढ़ाओगे, I2 को बढ़ाएंगे तो वापस देखो क्या होगा, I maximum तो इंक्रीज होगा, लेकिन जैसे ही I2 I1 की इक्वल होगा, डार्क फ्रिंज की जो ब्राइटनेस है वो वापस जीरो हो जाएगी, है ना। दोनों इक्वल इंटेंसिटी के स्लिट्स हो तो फिर डार्क फ्रिंज कंप्लीट डार्क होती है, तो पता है ना हमें। तो इसका मतलब तो ये बोल रहे हैं कि दोनों की इंटेंसिटी बढ़ेगी, गलत है भाई, ब्राइट की बढ़ेगी वो ठीक है, लेकिन डार्क वाले की नहीं बढ़ेगी, डार्क वाले की तो वापस जीरो हो जाएगी। तो I1 को कम करके I2 के इक्वल करो या I2 को बढ़ा के I1 के इक्वल करो, दोनों केस में डार्क फ्रिंज की विड्थ जो है, इंटेंसिटी जो है वो जीरो होगी। ओके बच्चों, तो ये सेवंथ यहाँ पे कंप्लीट होता है। इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट एट्थ क्वेश्चन पे। एट्थ क्वेश्चन में आपको यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में स्लिट सेपरेशन d दिया हुआ है, distance between slit and screen is equals to d and intensity of each slit is equals to I. The wavelength of light used is lambda. Then तो यहाँ पे सबसे पहले एंगुलर पोजीशन आपको दिया हुआ है लैम्डा अपॉन फोर डी, यहाँ इंटेंसिटी टू आई होगा। एक बार चेक करते हैं, तो देखो d sine theta is n lambda, यही होता है ना। अब यहाँ स्मॉल एंगल के लिए साइन थीटा को थीटा लिख सकते हैं, तो यहाँ डी थीटा की वैल्यू कितना है, lambda upon four D. Basically delta x है, रुको एक बार एन लैम्डा के इक्वल मत करो, ये सिंपल डेल्टा एक्स है ना, डेल्टा एक्स कैलकुलेट कर लो, तो ये कितना हो जाएगा लैम्डा बाई फोर। अब जहां lambda by four delta x है वहां डेल्टा फाई कितना होगा, डेल्टा फाई होगा two pi by lambda, lambda by four यानी कि पाई बाई टू। अब इंटेंसिटी जहां del phase difference pi by two हो वहां नेट इंटेंसिटी क्या हो जाएगा, root of I one plus root of I two, sorry I one I two, two root I one I two, तो ये I one plus I two और बाकी पीछे जो फैक्टर आएगा two root I one I two cos delta phi, तो कॉस डेल्टा फाई तो जीरो हो जाएगा ना यहाँ पे, तो वो वाला फैक्टर भी हम लिख देते हैं एक बार, two root of I one I two cos delta phi, तो ये कितना हो जाएगा हमारे पास आई प्लस आई और कॉस नाइन्टी की वजह से जीरो, तो फाइनली क्या आ जाएगा टू आई। तो यहाँ पे टू आई जो है वो इसकी इंटेंसिटी हो जाएगी। Then screen is shifted away from the slit, angular position of, देखो एंगुलर पोजीशन जो होता है ना, एंगुलर पोजीशन होता है लैम्डा बाई डी, इसमें कहीं भी कैपिटल डी का रोल नहीं होता है। तो फर्स्ट मैक्सिमा के लिए एंगुलर पोजीशन जो होती है वो लैम्डा बाई डी होगी, कैपिटल डी पे डिपेंड नहीं करता, इसलिए एंगुलर पोजीशन चेंज नहीं होगी। थर्ड में glass slab is placed in front of one of the slit and the incident wavefront on the slit is planar, तो it may happen that central maxima symmetrically located. Symmetrically located का मतलब ये है कि सेंट्रल मैक्सिमा जो है सेंटर पॉइंट पे ही बन रहा है, मतलब आधा सेंट्रल पॉइंट से ऊपर आधा सेंटर पॉइंट के नीचे। क्या ऐसा पॉसिबल है? बिल्कुल हाँ, एक केस में पॉसिबल है, है ना। जैसे मान लो हमने यहाँ पे स्लैब रखी, हमें पता है जिस तरफ स्लैब रखते हैं सेंट्रल मैक्सिमा उस तरफ ही शिफ्ट होता है या फ्रिंज पैटर्न उस तरफ शिफ्ट होता है, लेकिन वो तो तब होगा ना जब आप यहाँ पे जो इंसिडेंट लाइट है उसको सीधा डालते हो। आप ऐसा करो इंसिडेंट लाइट को भी तिरछा कर दो, ठीक है। अब सोचो स्लेब नहीं होती तो सेंट्रल मैक्सिमा नीचे शिफ्ट होता, स्लेब उसको थोड़ा सा ऊपर शिफ्ट कर देगा। तो इस केस में ये पॉसिबल है कि सेंट्रल मैक्सिमा वापस सिमेट्रिकली लोकेटेड हो जाए। और देखो जो वेव फ्रंट इंसिडेंट किया ना वो भी एकदम प्लेनर वेव फ्रंट ही है, है ना। तो यहाँ पे ऑब्लिक इंसिडेंस के केस में ऐसा पॉसिबल है कि जो वेव फ्रंट है, सेंट्रल मैक्सिमा है वो एकदम बीचों बीच यानी कि सेंटर पोजीशन पे आ जाए। फिर इसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पे फोर्थ में, the arrangement is immersed in an oil of refractive index mu fringe width. देखो हमें पता है फ्रिंज विड्थ क्या होता है, lambda capital D upon small D, और लैम्डा डैश जो होता है वो होता है लैम्डा बाई म्यू। तो इसका मतलब लैम्डा डिक्रीज होगा तो बीटा डैश भी कितना हो जाएगा, बीटा बाई म्यू हो जाएगा। इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है ना। तो ये आराम से आपका यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन भी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। ओके बच्चों, तो ये फोर्थ ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम।
यहाँ बोल रहे हैं कि पॉइंट ऑब्जेक्ट प्लेस किया है principal axis of concave mirror of focal length minus twenty centimetre. At this instant object is given velocity v towards the axis event 1 and perpendicular to axis event 2. Then speed, तो देखो माइनस ट्वेंटी पे आपने एक ऑब्जेक्ट को थर्टी पे रखा है ना, तो फोकल लेंथ अगर माइनस ट्वेंटी है, u की वैल्यू अगर माइनस थर्टी है, तो v तो माइनस सिक्सटी आना ही है, ये तो हमको पता है। अब v माइनस सिक्सटी है तो मैग्निफिकेशन कितना हो जाएगा, minus of v by u minus of minus sixty upon minus thirty, that is minus two का मैग्निफिकेशन। अब हमें पता है कि मिरर को तो आपने फिक्स कर दिया, अगर आप ऑब्जेक्ट को इस तरफ वेलोसिटी दोगे तो इस केस में देखो क्या होगा, velocity of image minus of velocity of mirror is transverse magnification का square, velocity of image object minus velocity of mirror minus of minus two का square, velocity of object v है तो v one image कितना हो जाएगा, फोर वी. ठीक है, तो इवेंट वन कौन सा है, इवेंट वन ये है कि हम इन्हें इसको एक्सिस की तरफ v speed दी ऑब्जेक्ट को, तो इमेज की स्पीड कितनी हो जाएगी, फोर we, तो सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर अगर हम दूसरे केस में ऑब्जेक्ट को स्पीड ट्रांसवर्स डायरेक्शन में दें, है ना, दूसरा केस कौन सा है कि आपने ऑब्जेक्ट को जो है स्पीड इधर ऊपर दी है, तो इस केस में वेलोसिटी ऑफ इमेज हो जाएगा minus velocity of mirror is transverse magnification का फॉर्मूला लगा दें सिंपल हम, velocity of object minus velocity of mirror, transverse magnification minus two v velocity of image, ये जीरो इधर जीरो, तो फाइनली वेलोसिटी ऑफ इमेज क्या जाएगा माइनस ऑफ टू वी, मतलब ऑब्जेक्ट अगर ऊपर जाएगा तो इमेज जो है वो डबल स्पीड से नीचे जाएगी, तो इवेंट टू में स्पीड ऑफ इमेज क्या आएगा टू वी। तो ये सिंपल दोनों इवेंट के केस में हमने स्पीड निकाल ली। पहले केस में अलोंग द एक्सिस ऑब्जेक्ट को मूव करवाया था, दूसरे केस में परपेंडिकुलर टू एक्सिस ऑब्जेक्ट को हमने मूव करवाया है। नाइन्थ के बाद आता है टेंथ ऑफ क्वेश्चन, नोट करें बच्चों इसको एक बार। अब यहाँ पर आपको फर्स्ट में the convex lens of focal length 10 centimeter, concave lens of focal length minus 15 centimeter are placed in such a way that principal axis of convex lens is 2 centimeter. Okay, above the Principal axis of concave lens. तो यहाँ पे देखो ये जो कॉन्केव लेंस की प्रिंसिपल एक्सिस है ना वो नीचे है, है ना, ये तो डायग्राम में चाहे सिमेट्रिकल दिख रहा हो लेकिन ये थोड़ा सा नीचे है। तो इस केस में देखना बच्चों, ये जो यहाँ पर आपको डिस्टेंस गिवन है, ये डिस्टेंस कितनी गिवन है, टू सेंटीमीटर की। अब यहाँ पर ऑब्जेक्ट कितना दूर रखा है, इसकी फोकल लेंथ आपको दिया हुआ है टेन, ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस कितनी गिवन है यहाँ पे, माइनस ट्वेंटी। तो देखो फोकल लेंथ के लिए तो टू एफ पे हो गया ना, तो इमेज भी कहाँ बनेगी, टू एफ पे। तो ये ट्वेंटी है तो इधर भी डिस्टेंस जो आएगी वो ट्वेंटी आएगी, है ना। तो यहाँ पे बनेगा ऑब्जेक्ट वन। अब ये ऑब्जेक्ट वन जो है ना वो यहाँ बन रहा है, तो वो कॉन्केव मिरर के लिए तो हाइट हो जाएगी ना उसकी टू सेंटीमीटर। तो यहाँ पे you one है माइनस ट्वेंटी, एफ वन है माइनस एफ वन है प्लस टेन, तो वी वन कितना आ जाएगा बच्चों, plus twenty. V one plus twenty आते ही यहाँ पर देखो ये वाला मैग्निफिकेशन तो वन आएगा, मतलब पॉइंट ऑब्जेक्ट की इमेज यहाँ पॉइंट इमेज बनेगी, बट वो कॉन्केव की प्रिंसिपल एक्सिस से कितना ऊपर है, टू सेंटीमीटर। तो हाइट ऑफ वन इमेज है ना, बेसिकली ये जो है यहाँ पे पहले इसके लिए we you to निकाल लेते हैं अपन। तो you to कितना हो जाएगा, देखो ट्वेंटी पे इमेज बनी, फिफ्टीन ये है, तो टोटल डिस्टेंस कितनी हो जाएगी ये, ये हो जाएगा twenty minus fifteen five. F two कितना दिया अब आपको, एफ टू गिवन आपको माइनस फिफ्टीन, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पास जो one upon V two minus of U two plus five आ रहा है ना, तो यहाँ प्लस फाइव रख दो, equals to one upon minus of fifteen. तो one upon V two is minus of fifteen minus of five, तो ये कितना आ जाएगा यहाँ पे four by fifteen. Okay sorry यहाँ प्लस आ जाएगा ना, तो ये आ जाएगा अपने पास टू बाई फिफ्टीन। ओके तो we to आ जाएगा फिफ्टीन बाई टू। अब we to जैसे ही फिफ्टीन बाई टू आया, इसका मतलब सेवन पॉइंट टू फाइव पॉजिटिव आ रहा है, तो सेवन पॉइंट फाइव है ना। तो यहाँ से सेवन पॉइंट फाइव पे आपके पास एक और इमेज बन जाएगी। अब देखो यहाँ पर जो एम टू मैग्निफिकेशन आएगा लेंस के लिए वो क्या आ जाएगा, V two by U two. V two कितना है सेवन पॉइंट फाइव, you to कितना था फाइव, तो ये आ जाएगा वन पॉइंट फाइव टाइम्स मैग्निफिकेशन। तो इसका मतलब जो एच टू आएगा वो आएगा M two into H one. तो ये कितना है वन पॉइंट फाइव टाइम्स है ना मैग्निफिकेशन, तो ये सेंटीमीटर नहीं आएगा यहाँ पे, वन पॉइंट फाइव इंटू टू।
तो ये कितना आ जाएगा, थ्री सेंटीमीटर। अब थ्री सेंटीमीटर देखो ये है, तो थ्री सेंटीमीटर यहाँ से बनेगी इमेज की डिस्टेंस, है ना, ये आई टू, तो आई टू थ्री सेंटीमीटर तो इस कॉन्केव की प्रिंसिपल एक्सिस से है। तो यहाँ पे अब देखते हैं अपनी एक्स एक्सिस से डिस्टेंस क्या आ जाएगी, वन सेंटीमीटर। तो Y coordinate of image formed by the system is x one centimetre, ठीक है, और इमेज का एक्स कोऑर्डिनेट कितना हो जाएगा, फिफ्टीन के आगे सेवन पॉइंट फाइव और जोड़ो ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव। तो यहाँ पे जो मेरे पास ऑप्शंस करेक्ट हो जाएंगे that will be first and third. Okay, तो ये अपना यहाँ पे इजीली टेंथ क्वेश्चन जो है वो कंप्लीट होता है। ओके बच्चों, नोट करें एक बार। बच्चों हम आते हैं हमारे सेक्शन डी पे। इसमें आपको इंटीजर चॉइस क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। तो पहला क्वेश्चन में आपको एक रॉड गिवन है लेंथ एल की, जो एक कांस्टेंट स्पीड नाइन से मूव कर रही है। तो एल लेंथ की एक रॉड है और इसमें नौ की स्पीड है towards the pole of concave mirror of focal length L. इसके लिए फोकल लेंथ कितना दिया हुआ है एल, तो ये कॉन्केव इसलिए माइनस एल हो जाएगा। Rate of change in length of image of rod at the moment center of rod coincide with the center of curvature of, तो ये जो सेंटर ऑफ रॉड है यहीं पे सेंटर ऑफ कर्वेचर सी भी है। और फोकल लेंथ अगर देखो यहाँ पे एल है तो सेंटर ऑफ कर्वेचर से डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, आर इक्वल्स टू ट्वेल्व। तो यहाँ पे जो ए और बी पॉइंट की डिस्टेंसेस है वो कैसे लिखोगे आप, यू ए हो जाएगा two L plus L by two with minus sign, U B हो जाएगा minus of two L minus of L by two. तो ये कितना हो जाएगा two point five L minus sign के साथ, और ये हो जाएगा one point five L minus sign के साथ। तो यू बी और यू ए आपको पता है। अब आप फोकल लेंथ आपको पता है तो आप इनके लिए वी बी और वी ए निकाल सकते हो। तो देखो मिरर के लिए हम क्या फॉर्मूला यूज़ करते हैं, one upon V plus one upon U is one upon F. तो ये हो जाएगा one upon V A, U A के लिए कितना दिया आपको, minus of two point five L equals to minus of L. तो finally V A will be one upon two point five L plus one upon L, तो it will be two point five one plus two point five L, so it will be three point five यानी कि सेवन बाई टू, तो seven by five L, V A five L by seven हो जाएगा यहाँ पे। तो आपके पास वी ए जो आएगा दैट will be, एक बार चेक कर लेते हैं, ये सॉरी ये माइनस में है ना ये तो, तो फाइव एल बाई यहाँ माइनस आ जाएगा, तो five L by three, okay three by five L, तो three by two five by two three by five. तो वी ए कितना हो जाएगा यहाँ पर, वी ए हो जाएगा मेरे पास, जस्ट ए मिनट मैंने उल्टा कर दिया इसको, माइनस में 1.5 अपॉन 2.5 एल, तो it will be five by three L. Okay, तो वी ए कितना हो जाएगा five by three L minus के साथ। इसी तरह से जब आप वी बी निकालोगे तो वी बी आपको कितना मिलेगा, वी बी आपको मिल जाएगा, तो देखो यू ए के कॉरस्पॉन्डिंग वी ए कितना आ रहा है, minus of five by three L. Same case में वी बी कितना आ जाएगा आपके पास, सेम केस में वी बी आ जाएगा three by three L minus sign के साथ आ गया। तो आपको वी और वी बी दोनों गिवन है ना, अब वी और वी बी दोनों गिवन है यहाँ पर, तो इस केस में वी बी, अब यहाँ पे देखो स्पीड कैसे निकालेंगे हम, हमें पता है कि जो लेंथ ऑफ इमेज है वो चेंज होने की रेट क्या होगी। देखो सपोज करो कि लेंथ जो है वो यहाँ कुछ ऐसे बनी होगी, है ना, लेट से ये लेंथ ऑफ इमेज यहाँ कुछ ऐसे है ना, तो जब लेंथ ऐसे है, ओके सेंटर पॉइंट तो सेंटर पे रहेगा ना, जस्ट ए मिनट, हाँ, तो यहाँ पे सपोज करो ये बी पॉइंट की इमेज इधर बनी होगी बी डैश, और ए पॉइंट की इधर कहीं बनी होगी, तो ये बी डैश और ये ए डैश ऐसे बन रहा है। तब इस केस में आपके पास जो वेलोसिटी ऑफ ए है, वेलोसिटी ऑफ ए आप कैसे निकालोगे, हमें पता है यहाँ पे हमें ए पॉइंट की वेलोसिटी, ए डैश की वेलोसिटी अगर बताना है तो वो हो जाएगा uh, यहाँ पर मैग्निफिकेशन जो ए का है उसका स्क्वायर इंटू वी ए। तो मैग्निफिकेशन कैसे निकालोगे, फाइव बाई थ्री और फाइव बाई टू, तो इस हिसाब से जो आपका मैग्निफिकेशन बनेगा वो बनेगा फोर बाई नाइन। तो यहाँ पे ही आ जाएगा बच्चों टू बाई थ्री का स्क्वायर और नाइन, तो ये कितना हो जाएगा फोर। इसी तरह से वी बी डैश आप कैसे निकालोगे, वही मिरर की जो स्पीड का फॉर्मूला होता है इमेज की, वो हो जाएगा आपके पास M B square V B, है ना। एक माइनस साइन और आता है आगे, तो माइनस और लगा दे आप, कोई दिक्कत नहीं है ना। तो यहाँ पे माइनस, तो ये कितना हो जाएगा वापस, ये हो जाएगा अपने पास M B, magnification of B कितना आएगा यहाँ पे three L upon three L by two से आ जाएगा ये टू, और टू का स्क्वायर फोर, तो ये आ जाएगा अपने पास टू का स्क्वायर और ये नाइन, कितना आएगा ये थर्टी सिक्स। तो इसका मतलब ये माइनस फोर है ना, और ये माइनस थर्टी सिक्स, तो इनकी जो रिलेटिव स्पीड निकालोगे वो कितना आएगा, थर्टी सिक्स और फोर का माइनस थर्टी टू हो जाएगा। तो थर्टी टू और थर्टी टू, तो अगर x की वैल्यू थर्टी टू आएगी तो x बाई फोर कितना हो जाएगा, thirty two by four that is eight. तो यहाँ पे आपका आंसर बन जाएगा फर्स्ट ऑप्शन। ओके बच्चों, तो ये फर्स्ट ऑप्शन यहाँ बन गया, फर्स्ट ऑप्शन सॉरी मतलब एट इसका आंसर बन जाएगा। ओके, फिर आता है अगला सेकंड। सेकंड में आपको यहाँ पर S one S two slit given है और ये सेम कोहेरेंट सोर्स हैं। A B is irregular wire lying in the far distance from S one S two, lambda by D जो है आपको दिया हुआ है, बी ओ एंगल आपको पॉइंट वन टू डिग्री दिया हुआ है। तो आपको यह बताना है कि how many bright spot will be observed on the wire, ठीक है। तब यहाँ पे ब्राइट स्पॉट कितने ऑब्जर्व होंगे आपको ये बताना है, ओके। और आपको एंगुलर सेपरेशन दिया है पॉइंट वन टू डिग्री का। चलो एक बार हम ये देख लेते हैं कि इस केस में जो एंगुलर सेपरेशन आएगा वो कितना आएगा फ्रिंजेस के बीच का, डेल्टा थीटा कितना हो जाएगा, lambda by D angular separation ही होता है, that is what ten to the power minus three radian, है ना। अब यहाँ पे टोटल सेपरेशन कितना दिया, इसको आप रेडियन में कन्वर्ट करोगे तो डिग्री, अब हमें पता है पाई रेडियन होता है वन एटी डिग्री, है ना। तो यहाँ डिग्री की जगह क्या लिखूंगा, pi by one eighty, okay, radian में आ जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा आपके पास पाई ट्वेल्व ए वन एटी, और इसको टू जीरो रख दो यहाँ पर, तो ये हो जाएगा twelve pi by one eighty, ठीक है। तो two pi by three thousand, ठीक है। अब two pi by three thousand यहाँ पे हो गया है, इसको सिक्स से कैंसिल करेंगे टू, तो ये सॉल्व करने पे ऑलमोस्ट आपके पास कितना बनेगा, तो ये जो वैल्यू आएगी यहाँ पर, ये पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर, तो ये six point two eight, three thousand, तो ये आएगा टू पॉइंट समथिंग, तो ये आ जाएगा two point zero nine into ten to the power minus three, okay. तो यहाँ पर two point zero nine ten power minus three, ये तो आ, हमारे पास टोटल एंगुलर विड्थ आ रही है ना, ये है टोटल डेल्टा थीटा जो नेट आ रहा है वो, और एक स्लिट फ्रिंज का सेपरेशन कितना है टेन पावर माइनस थ्री, तो यहाँ पे हमें कितने ब्राइट स्पॉट मिलेंगे, तो नंबर ऑफ ब्राइट स्पॉट के लिए क्या करेंगे आप, जो नेट सेपरेशन है एंगुलर उसमें डेल्टा थीटा जो एक फ्रिंज का आ रहा है, एक ब्राइट फ्रिंज का जो आ रहा है उसको डिवाइड कर दें, तो two point zero nine ten to the power minus three divide by minus three, it will be two point zero nine, और आप राउंड ऑफ करेंगे इसकी ऑलमोस्ट, देखो टू तो मिलेंगे इसे पूरे, है ना, तो यहाँ पे आपका आंसर आ जाएगा जीरो टू, ये आपका आंसर बन गया, ओके। तो इस केस में आपका आंसर जो है वो टू, एग्जैक्ट टू आ जाएगा, क्योंकि पॉइंट जीरो नाइन तो आप ऑब्जर्व कर ही नहीं पाओगे ना, है ना। तो इस तरह से आपको यहाँ पे दो ब्राइट स्पॉट मिल सकते हैं, ओके। तो ये आपका सेकंड क्वेश्चन कंप्लीट होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपको यहाँ पर एक मिरर से रिलेटेड एक ऑब्जेक्ट गिवन है और मिरर और ऑब्जेक्ट है ना, ऑब्जेक्ट पानी के अंदर है, तो मैं इसकी डिस्टेंस को ऐसा करता हूँ y मान लेता हूँ, इसकी डिस्टेंस को x मान लेता हूँ। तो distance of object from mirror कितना हो जाएगा, देखो y तो पूरा का पूरा एज इट इज है, लेकिन जो x है वो कितना हो जाएगा x by mu times, तो ये हो जाएगा x by mu, that is what y, mu की value three by four by three, तो three by four x, this is distance of object from mirror. ठीक है, अब हमसे ये पूछा है कि इमेज की डिस्टेंस क्या होगी, इमेज की डिस्टेंस जो मिरर से होगी वो ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस के इक्वल होगी, तो फिर distance of image from object कितना हो जाएगा, two times of distance of object from mirror. तो यहाँ इसको सॉल्व कर लो, two y three by four x. Okay, अब हमसे वेलोसिटी पूछा है ऑब्जेक्ट की इमेज की विद रेस्पेक्ट टू ऑब्जेक्ट, तो ये देखो डिस्टेंस को अपन डिफरेंशिएट कर देते हैं ना, तो वेलोसिटी क्या हो जाएगा d I with respect to O divide by T, differentiation of this. Okay, अब इसका डिफरेंशिएशन अगर आप करोगे तो देखो two as it is, y का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा d y by d t, three by four d x by d t. देखो सिंपल सा एक फंडा होता है कि आप डिस्टेंसेस को लिखें और उस इक्वेशन का डिफरेंशिएशन करें, यही एक तरीका है जिसमें कभी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। ओके, तो यहाँ पर टू, अब देखो d y by d t, इस y को ये जो सिक्स मीटर से मिरर नीचे आ रहा है उसकी वजह से y डिक्रीज होगा इंक्रीज होगा, ऑब्वियसली बात है डिक्रीज होगा, तो यहाँ माइनस सिक्स लिख दो, देन थ्री बाई फोर। अब यहाँ जो ये ऑब्जेक्ट एट से नीचे जा रहा है उससे x क्या होगा, इंक्रीज होगा, तो यहाँ एट पॉजिटिव लिख दो, तो ये फाइनली कितना हो जाएगा two minus six plus six zero, तो फाइनली जीरो जो है यहाँ पर फाइनल आंसर बन जाएगा अपना। ओके, तो ये हो गया अपना थर्ड ऑप्शन, इसमें जीरो आ जाएगा आपका आंसर। ओके, नोट करिए बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको ये बोला है कि एक इक्विलेटरल प्रिज्म में इस पे अपन ने परपेंडिकुलर रे को इंसिडेंट करवा दिया, तो ये कितनी यहाँ पर जो है वो ट्रेवल करेगा, और इसमें यहाँ पे इंडेक्स जो है वो रूट थ्री है, है ना, इंडेक्स थ्री है। देखो इंडेक्स थ्री होने का मतलब क्या है कि जो सी है वो 45 से भी ज्यादा होगा, है ना, क्रिटिकल एंगल तो 45 से ज्यादा है ना। अब थोड़ा सा डायग्राम बड़ा बनाते हैं अपन ताकि अपन को इजीली ये समझ में आ जाए। देखो अगर मान लो मैं इस पे रे इंसिडेंट करवाता हूँ ऐसे, है ना, तो ये रे मान लो यहाँ पर x डिस्टेंस दूर जाके गिरती है, तो यहाँ पे जो एंगल ऑफ इंसिडेंस बनेगा वो कितना बनेगा बेटा, देखो यहाँ जो एंगल ऑफ इंसिडेंस ये तो है 90, तो ये भी 90, ये अगर 60 है तो ये कितना हो जाएगा 30, तो ये भी कितना हो जाएगा 60, क्योंकि इक्विलेटरल प्रिज्म है ना ये तो, तो इक्विलेटरल प्रिज्म के केस में ये एंगल जो है यहाँ पे इस तरह से बन रहे हैं। अब जैसे ही हमें यहाँ पे ये एंगल्स पता चल रहे हैं, है ना, तो हमें पता है कि जो सी है वो तो यहाँ पे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 3 होने का मतलब क्या है कि सॉरी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 3 का मतलब यहाँ पे जो साइन सी आएगा वो आ जाएगा वन बाई थ्री, है ना। वन बाई थ्री मतलब तो वन बाई टू से भी कम है, तो सी की वैल्यू जो है वो तो लेस देन 30 आएगी ना। सी की वैल्यू लेस देन 30 आएगी, इसका मतलब जो आई टू है वो पक्का सी से तो ज़्यादा ही है, इसका मतलब टी I R हो जाएगा, ये कंफर्म है। तो टी I R होने के बाद ये रे जो है बेटा वो किधर जाएगी, ये रे जाएगी वापस टी I R होने के बाद कुछ इस तरह से, ओके। तो टी I R होने के बाद ये रे जब ऐसे जाएगी तो ये एंगल्स कैसे बनेंगे, ये वापस बनेगा 60, ये बनेगा 30, और आपको अब ये लेंथ बतानी टोटल कि इसने कितनी लेंथ ट्रेवल करी है इधर अंदर। तो सपोज करो कि ये लेंथ है L1 और ये लेंथ है L2, okay. अब यहाँ पर ये L1 L2 हमें पता है और ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी L minus x. तो L1 और L2 से नेट लेंथ हम निकालेंगे L1 plus L2। L1 कितना आएगा बेटा, x का cos 30 component, और L2 कितना आ जाएगा L minus x cos 30 component, है ना। तो इसको आप L minus x plus x cos 30 को लिखें रूट थ्री बाई टू, तो ये कितना आ जाएगा L root three by two x. तो इस केस में L जो है वो root three by two x, तो n की वैल्यू कितनी हो जाएगी यहाँ पे, n की वैल्यू हो जाएगी देखो 3। तो अपना यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा थर्ड ऑप्शन, ओके, थर्ड जो है n की वैल्यू आ जाएगी। नोट करें बेटा यहाँ तक। बच्चों यहाँ पर हमारे पास जो फिफ्थ क्वेश्चन है इसमें आपको एक इक्वी कॉन्वेक्स लेंस शो किया हुआ है एक, और इस इक्वी कॉन्वेक्स लेंस में आपको नीचे पानी भरा हुआ है, बाहर एक प्लेन मिरर आपको गिवन है। अब इस प्लेन मिरर के केस में आपको ये बोला है कि जब हम इस पर एक ऑब्जेक्ट रखते हैं तो वो ऑब्जेक्ट जो है उसकी इमेज वापस ऑब्जेक्ट पे बन जाती है। ऐसा बिल्कुल पॉसिबल है क्योंकि ये सिस्टम एक कॉन्केव मिरर की तरह काम कर रहा होगा। जब ये सिस्टम कॉन्केव मिरर की तरफ काम करेगा तो ऑब्जेक्ट और इमेज दोनों कहाँ होंगे, सेंटर ऑफ कर्वेचर पे, है ना। तो इस केस में जब ये सेंटर ऑफ कर्वेचर पे है तो उसी केस में हमें फिर आगे इसको सॉल्व करना है। तो चलो इसको सॉल्व करते हैं, है ना। तो पहले एक बार तो विदाउट पानी विदाउट लिक्विड हम इसको देख लेते हैं। तो इस केस में आपको डिस्टेंस कितनी गिवन थी जो कि आर के इक्वल होना चाहिए, दैट इज थर्टी, है ना। Are actually radius of curvature की बात हो रही है वो, जो कि मिरर के लिए बना होगा, है ना। तो यहाँ पे जो डिस्टेंस है बेसिकली वो टू एफ के इक्वल होना चाहिए। तो टू एफ के इक्वल और वो थर्टी दिया हुआ है, तो एफ कितना हो जाएगा फिफ्टीन। तो वन अपॉन एफ एम क्या हो जाएगा, one upon F M net, जो नेट मिरर बनेगा उसकी फोकल लेंथ होती है one upon F M minus two upon F L. तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा टू बाई थर्टी माइनस में इनफाइनाइट, क्योंकि प्लेन मिरर है, two mu minus one two by R, ये कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ। तो ये टू से टू कैंसिल आउट, ये कितना हो जाएगा one by thirty is mu minus one two by R. तो आर कितना आ जाएगा यहाँ से थर्टी, क्योंकि म्यू की वैल्यू वन पॉइंट फाइव गिवन है आपको, है ना। फिर दूसरे केस में जब आपने यहाँ पे पानी भर दिया या कोई भी लिक्विड भर दिया, तो लिक्विड के केस में फिर यहाँ पे देखो लिक्विड भी अपना एक लेंस बना लेगा ना। तो अब जो one upon F M net आएगा वो आएगा one upon F M minus two upon F one plus F two. Okay, ये हो जाएगा two by forty five with minus sign one upon infinite minus of two. F one तो वापस वही लेंस की फोकल लेंथ है वो, तो mu minus one two by R plus ये हो जाएगा mu liquid minus one by R. और ध्यान रखना ये एक ही सरफेस है ना, प्लेनो कॉन्केव, इसलिए यहाँ पे टू नहीं आएगा और साथ में एक माइनस आर आएगा ये। तो ये अपने पास एफ टू की फोकल लेंथ आ जाएगी, है ना। अब टू और माइनस तो उड़ जाएगा, ठीक है। तो इधर क्या बचेगा, one upon forty five is mu की वैल्यू डालोगे वन पॉइंट फाइव माइनस वन तो हाफ और टू, तो one by R plus plus नहीं माइनस आएगा ना, क्योंकि यहाँ माइनस है, तो mu L minus one R. तो this would be mu L minus one R is one upon R minus one upon forty five. So this is what ninety LCM लेंगे तो थ्री टाइम्स इधर और टू टाइम्स इधर, वन बाई नाइन्टी। तो mu L minus one is one by three. तो म्यू एल कितना हो जाएगा यहाँ पर फोर बाई थ्री। अब mu L four by three है ना, तो यहाँ पे इन्होंने हमें इसको कन्वर्ट करने को बोला है। अब इसको हम फोर बाई थ्री को मुझे ऊपर सिक्सटीन लेके आना है, तो मैं ऐसा करता हूँ इसको चार से मल्टीप्लाई कर दूँ दोनों तरफ, थ्री इंटू फोर, तो ऊपर आ जाएगा सिक्सटीन थ्री इंटू एन। तो ये एन कितना आएगा यहाँ से, एन की जो वैल्यू है कंपेयर करने पे फोर आ जाएगी। तो एन की वैल्यू यहाँ पर कितनी आ रही है, फोर। कोई कन्फ्यूजन बेटा यहाँ तक? तो ये आपका क्वेश्चन नंबर जो है वो सिक्स्थ फिफ्थ कंप्लीट होता है। उसके बाद आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स्थ पे।
सिक्स में आपको बोला है separation between two coherent point source is three lambda on a line perpendicular to S one S two through S one, find the smallest distance from S one where minimum intensity occurs. तो देखो दो आपके पास सोर्स हैं, है ना, इनका सेपरेशन जो है वो थ्री लैम्डा है, है ना। अब एस वन से जाने वाली एक लाइन आपने खींच दी और इस पर आपको वो डिस्टेंस बतानी है जहां पर, है ना, एस वन से डिस्टेंस बतानी है जहां पे मिनिमम इंटेंसिटी आए। तो देखो थ्री लैम्डा पे क्या बनेगा, कंस्ट्रक्टिव। जब हम काफी दूर पॉइंट लेंगे तो वहां तो जीरो पाथ डिफरेंस बन जाएगा, तो वहां फिर वापस कंस्ट्रक्टिव बनेगा। तो इस कंस्ट्रक्टिव अगला डिस्ट्रक्टिव कब बनेगा, अगला डिस्ट्रक्टिव बनेगा सपोज करो कि ये एक्स डिस्टेंस है तो ये हो जाएगा सपोज एक्स डैश। इसका मतलब जो पाथ डिफरेंस है वो 2.5 लेमडा होना चाहिए ना भाई, 3 लेमडा यहाँ पाथ डिफरेंस है, डेल्टा एक्स कितना है 3 लेमडा, तो कंस्ट्रक्टिव। तो यहाँ डेल्टा एक्स कितना होना चाहिए 2.5 लेमडा। इसका मतलब डेल्टा एक्स का मतलब हो जाएगा x dash minus x, five by two lambda is x dash क्या हो जाएगा x square plus three lambda square minus of x. तो इसको आप लिखो five by two lambda plus x whole square x square plus nine lambda square. तो twenty five by four lambda square plus x square plus five lambda x is x square plus nine lambda square. X square से एक्स स्क्वायर कैंसिल आउट हो जाएगा, तो फाइनली क्या आ जाएगा यहाँ पर five lambda x is thirty six minus twenty five upon four lambda square से लैम्डा खत्म। तो x कितना हो जाएगा यहाँ पर, ये हो जाएगा इलेवन बाई ट्वेंटी लैम्डा। अब इलेवन बाई ट्वेंटी लैम्डा को मैं ट्वेंटी को टू इंटू टेन लिख सकता हूँ, तो n कितना आ जाएगा यहाँ पर टू। तो फाइनली n की वैल्यू टू, तो ये अपना ये वाला क्वेश्चन भी बन गया। अगला आता है नेक्स्ट। नेक्स्ट में आपको यहाँ पे क्वेश्चन गिवन है जिसमें आपको ये बोला है कि क्यू ए जो है वो टू आर बी है और O A plus O A, O B plus O A जो है वो टू है, है ना। ये, ये पूरा रिलेशन आपको गिवन है, तो आपको ये बताना है कि इस एक्सिस से कितना ऊपर हम रे को डालें ताकि वो इस तरह से निकल जाए, है ना। तो क्यू ए की वैल्यू आपको बतानी है। चलो एक बार बनाते हैं अपन डायग्राम। तो थोड़ा सा इसको बड़ा बनाता हूँ डायग्राम को मैं, है ना। ये यहाँ पे हमारे पास एक्सिस है, हमें पता है कि क्यू ए जो है वो टू आर बी है ना, तो क्यू ए जो है वो टू आर बी, इसका मतलब कि मैं रे को कुछ ऐसे इंसिडेंट करवा रहा हूँ, रे कुछ ऐसे गई होगी और फिर ये वापस ऐसे निकल जाएगी, है ना। अब यहाँ पर जो हमारे पास ये नॉर्मल है, एक तो ये नॉर्मल है एक ये नॉर्मल है, है ना। अब यहाँ पर ये एंगल दिया हुआ है 45 डिग्री, इंडेक्स कितना दिया आपको यहाँ पर रूट टू दिया हुआ है। तो सबसे पहले तो one sine forty five is root two sine R, तो आर कितना हो जाएगा यहाँ पर 30 डिग्री। इस इक्वेशन को सॉल्व करोगे तो ये तो आ जाएगा 30 डिग्री। अब ये 30 है तो देखो आइसोसेलेस ट्रायंगल में ये भी 30, क्योंकि ये दोनों साइड रेडियस इतनी है ना। अब ये 30 और ये 30, तो ये कितना आएगा 120, तो ये कितना बचेगा सपोज थीटा वन और ये मान लो थीटा टू। अब इसी में थोड़ा सा अपन यहाँ पे <clears throat> ये लाइन खींचते हैं, एक ये लाइन और एक ये लाइन। तो इस डिस्टेंस को इन्होंने क्या बोला है बेटा, इस डिस्टेंस को बोला है ओ ए, इसको क्या बोला है इन्होंने ओ बी, ठीक है। ये पॉइंट का नाम क्या है क्यू और ये पॉइंट का नाम क्या है आर। तो हमें ये पता है कि theta one plus theta two मिला के कितना होना चाहिए, theta one plus theta two मिला के होना चाहिए 180 माइनस 120, मतलब कि 60। इसका मतलब sine theta one plus theta two मिला करके होना चाहिए sine 60। Sine A plus B का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, sine theta one cos theta two cos theta one sine theta two, root three by two. Sine theta one कितना हो जाएगा यहाँ पर, साइन थीटा वन हो जाएगा root three by two, sorry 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 sine theta one जो है अपन इस ट्राइंगल के हिसाब से निकालेंगे ना, तो साइन थीटा वन क्या हो जाएगा इस ट्राइंगल में, परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनस, यानी कि, अ, Q A divide by R, cos theta two क्या हो जाएगा O B divide by R plus, अ, ये क्या हो जाएगा cos theta one, cos theta one हो जाएगा मेरे पास, अ, कॉस थीटा वन के लिए हो जाएगा O A divide by R, और साइन थीटा टू कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा R B divide by R, this is root three by two. तो यहाँ पे आर स्क्वायर को कॉमन ले लेता हूँ, है ना, और क्यू ए, अच्छा ओ बी जो है, सॉरी यहाँ पे ये क्या आएगा मेरे पास क्यू ए, क्यू ए जो है वो तो डबल है ना इसका, तो सपोज करो मैं इसको एक्स मानता हूँ तो इसको कितना मानना पड़ेगा टू एक्स, है ना। तो ये कितना हो जाएगा मेरे पास two x upon R square O B plus O A x upon R square is root three by two. चलो एक्स इसमें से कॉमन निकालते हैं, टू भी कॉमन निकाल लेते हैं, तो two by R square x common निकाला तो यहाँ बचेगा O A plus O B by two, नहीं उल्टा लिख दिया, O B plus O A by two है ना, तो ये आ जाएगा O B plus O A by two रूट थ्री बाई टू, ठीक है। तो यहाँ पर अब देखो ये जो O B plus O A है वो थ्री रूट थ्री और ओ क्यू, ओ क्यू क्या है, ओ क्यू तो बेसिकली रेडियस की वैल्यू है ना, तो ये हो जाएगा रूट थ्री आर स्क्वायर, तो ये हो जाएगा root three R square two x upon R square is root three by two. तो आर स्क्वायर से आर स्क्वायर खत्म, रूट थ्री से रूट थ्री खत्म, तो एक्स कितना आएगा वन बाई फोर, है ना। अब एक्स अगर वन बाई फोर है तो आपसे ओ ए की वैल्यू पूछा है। अब O A Q A, Q A कितना है टू एक्स, टू एक्स मतलब कि two into one by four, तो ये कितना आ जाएगा वन बाई टू सेंटीमीटर, मतलब कि एम एम में अगर सॉल्व करेंगे तो फाइव एम एम, तो इसका आंसर आ जाएगा five M M. Okay, that's it. ये अपना यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवन जो है वो कंप्लीट होता है। ओके, फिर d by d lambda ten power minus four Young's double slit experiment where d is the distance and this resulting intensity equals to intensity due to individual slit is I naught. Okay, at a point on the screen find the distance of P. Uh, तो यहाँ पे रिजल्टिंग इंटेंसिटी जो है वो इंडिविजुअल इंटेंसिटी के बराबर है, है ना। तो आपको यहाँ पे उस पॉइंट की डिस्टेंस बताना है कितना होगा। ओके, तो इस केस में देखो आपको यहाँ पर जो पॉइंट गिवन है उसमें आई नॉट इंटेंसिटी के बराबर ही गिवन है ना, दोनों इक्वल इंटेंसिटी है। हमें पता है कि आई नेट क्या होता है, I one plus I two plus two root of I one I two cos delta phi. अब ये जो है वो आई नॉट के इक्वल है, इंडिविजुअल इंटेंसिटी भी आई नॉट के इक्वल है। ओके, तो आई नॉट से आई नॉट तो यहाँ हो जाएगा two I naught one plus cos phi, तो आई नॉट से ये आई नॉट खत्म, तो ये हो जाएगा cos phi is one by two. अब कॉस फाई जो है वो यहाँ पे आएगा one by two minus one यानी कि माइनस ऑफ हाफ, तो फाई कितना हो जाएगा यहाँ पर, डेल्टा फाई जो है वो हो जाएगा पाई बाई थ्री। अब डेल्टा फाई जैसे ही पाई बाई थ्री होगा, sorry two pi by three होगा ना, माइनस हाफ इसलिए, तो जैसे यहाँ पे delta phi two pi by three होगा तो इस केस में हमसे अब यहाँ पे पाथ डिफरेंस कैलकुलेट कर सकते हैं। तो two pi by lambda delta x is two pi by three, तो डेल्टा एक्स कितना हो जाएगा लैम्डा बाई थ्री। अब डेल्टा एक्स अगर लैम्डा बाई थ्री है तो इस केस में डेल्टा एक्स को अपन क्या लिख सकते हैं, D Y by capital D, है ना, D Y by capital D is lambda by three, तो वाई हो जाएगा lambda capital D small D by three, अब देखो लैम्डा बाई कैपिटल डी कितना दिया, minus lambda by D by small D दिया आपको टेन पावर माइनस फोर, तो ये हो जाएगा लैम्डा कितना six thousand ten power minus ten, तो capital D by small D कितना हो जाएगा ten power four divide by three, तो फाइनली ये कितना आएगा मेरे पास two into ten power minus three. तो फाइनली यहाँ पर आपको एम एम में आंसर बताना है, आपका आंसर कितना आ जाएगा बेटा टू। तो एट्थ का आंसर जो है वो बन जाएगा टू, ये मीटर में है तो ये हो जाएगा टू एम एम। ओके बच्चों, तो एट्थ क्वेश्चन कंप्लीट होता है यहाँ पे। फिर इसका आता है नाइन्थ। अब देखिए नाइन्थ में आपको क्या बोला है कि एक ऑब्जेक्ट को अपन ने जिसकी फोकल लेंथ, कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ कितनी है ए बाई टू, ऑब्जेक्ट को कितना दूर रखा है ए, तो बेसिकली ये ए क्या हो जाएगा, इसके टू एफ पे है ना ऑब्जेक्ट, तो टू एफ पे अगर ऑब्जेक्ट है तो उसकी इमेज भी कहाँ बनती है टू एफ पे बनती है, तो इमेज भी बनेगी टू एफ पे, यानी कि ए डिस्टेंस दूर बनेगी। उसमें से भी आपने ए बाई टू पे मिरर रख दिया, तो ये मिरर से जो रे आएगी वो पलट के ऐसे चली जाएगी ना, तो ये जो बची हुई डिस्टेंस है अगर ये ए बाई टू है तो इधर से ये डिस्टेंस भी ए बाई टू होगी। अब देखो ऑब्जेक्ट और इमेज के बीच की डायरेक्ट डिस्टेंस पूछिए ना अपन से, तो, तो डायरेक्ट डिस्टेंस तो ये वाली होगी ना, देखो ये रही डायरेक्ट डिस्टेंस। तो डायरेक्ट डिस्टेंस कैसे निकालोगे आप, A plus A by two का स्क्वायर प्लस ए बाई टू का स्क्वायर, तो फाइनली ये कितना हो जाएगा मेरे पास nine A square by four plus A square by four, तो ये हो जाएगा root ten A by two. तो यहाँ पे एन की जगह क्या आ जाएगा, एन की जगह आ जाएगा टेन, ये आपका यहाँ पर आंसर बन गया। ओके बच्चों, फिर आते हैं अब हम टेंथ क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन पे। टेंथ क्वेश्चन में आपको बोला यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में फ्रिंजेस को डिस्प्लेस करते हैं by x distance when a glass slab A two refractive index mu one is introduced in the path of two beam. तो जब एक स्लैब अपन ने डाल दी तो फ्रिंज पैटर्न कितना शिफ्ट होता है, एक्स डिस्टेंस से, ठीक है ओके। तो इसका मतलब जब बाद में, और फिर बोल रहे हैं कि बाद में जब ए की प्लेस पे आप दूसरी प्लेट रखते हो बी, जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है वो म्यू टू है, और दोनों का जो डिफरेंस है ना वो कितना दिया हुआ आपको, ए के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के आधे से भी पॉइंट फाइव कम है, है ना। तो जो आपको यहाँ पर देखो, हमें पता है कि जब हम स्लैब रखते हैं, जैसे मान लो स्लैब की थिकनेस जो भी होती है, तो म्यू माइनस वन टी इतना पाथ डिफरेंस क्रिएट होता है। फिर बाद में जो पैटर्न जितना शिफ्ट होता है उतना ही पाथ डिफरेंस उधर से भी क्रिएट होता है। मान लो पैटर्न इतना शिफ्ट हो गया डी स्मॉल डी एक्स बाई डी इतना शिफ्ट हुआ है ना। ये तो अपनी जनरल इक्वेशन है। अब जब आप पहले वाले की बात कर रहे हो तो पहले वाले मैं मान लेता हूँ ए के लिए, ए के लिए इंडेक्स कितना दिया म्यू वन, तो जब म्यू वन इंडेक्स है ना तो ये कितना शिफ्ट हुआ, एक्स बाई डी शिफ्ट हुआ, एक्स आ जाएगा फर्स्ट इक्वेशन। दूसरे केस में जब आपने म्यू टू वाली स्लैब रख दी तो ये कितना शिफ्ट हुआ है, लेट से एक्स डैश शिफ्ट हुआ होगा सेकेंड। अब इन्होंने हमें एक रिलेशन दिया है कि जो म्यू टू माइनस वन का जो डिफरेंस है वो म्यू वन के आधे से भी पॉइंट फाइव कम है, ठीक है। तो यहाँ से आप जब सॉल्व करेंगे तो आपको एक म्यू टू और म्यू वन की एक इक्वेशन मिल जाएगी, है ना। अब इस इक्वेशन को आप यहाँ पे म्यू टू को जब आप सॉल्व करेंगे तो म्यू टू कितना हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा three mu one by two minus of point five आ गया। जैसे ही यहाँ पे आया तो आपके पास अब इस इक्वेशन को आप डिवाइड कर दो तो mu one minus one upon three mu one by two minus of point five minus one, है ना। म्यू टू माइनस वन और म्यू वन माइनस वन, ये इधर टी, इधर भी टी, इधर क्या आ जाएगा आपके पास एक्स अपॉन एक्स डैश, ठीक है। तब यहाँ पे आपको एक्स डैश की वैल्यू बताना है, तो एक्स डैश की वैल्यू अब हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, यहाँ पे आपको यहाँ पे म्यू वन की वैल्यू जो है वो बिल्कुल यहाँ पे सॉल्व करना पड़ेगा। तो ये कितना हो जाएगा म्यू वन माइनस वन, ये हो जाएगा three by two minus three by two, तो थ्री बाई टू बाहर लो वापस, mu one minus one x upon x dash, तो म्यू वन माइनस वन ही कट जाएगा, तो एक्स डैश कितना हो जाएगा थ्री बाई टू एक्स। तो एक्स डैश जो है वो थ्री बाई टू एक्स हो जाएगा इस केस में। अब यहाँ पे हमें थ्री बाई टू के बजाय इसको थर्टी बाई ट्वेंटी लिख सकते हैं एक्स, तो एन की वैल्यू कितना हो जाएगा, एन की वैल्यू हो जाएगा थर्टी। ओके बच्चों, तो यहाँ तक आपका जो है DCM का सॉल्यूशन कंप्लीट होता है। उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने काफ़ी अच्छे से इसको अटेम्प्ट किया होगा। तो जो भी।